तो ये था स्टेशनरी वेव का टॉपिक। अब हम बात करेंगे Doppler's Effect की। उसके क्वेश्चंस को हम कल करेंगे, जो बाकी उसके फार्मूलाज और केसेस हैं वो अब अभी हम डिस्कस कर लेंगे। दोनों तरह के क्वेश्चन इसमें पूछे जा सकते हैं Doppler's Effect में, थ्योरेटिकल भी और उसके अलावा न्यूमेरिकल बेस भी। Doppler's Effect क्या है? आप लोग किसी एम्बुलेंस को अपनी तरफ आते हुए अगर उसके सायरन को सुने और जब आपके पास से गुजर जाए तब सायरन को सुने तो आपको फ्रीक्वेंसी में डिफरेंस फील होता है। टुवर्ड्स जब आ रही होती है फ्रीक्वेंसी बढ़ रही होती है, अवे जा रही होती है फ्रीक्वेंसी कम हो रही होती है। अब जो सायरन एम्बुलेंस से प्रोड्यूस हो रहा है उसकी फ्रीक्वेंसी चेंज नहीं हो रही, लेकिन जो आपको अपेरेंटली फील हो रहा है वो डिफरेंट है। और इसी को हम नाम देते हैं Doppler's Effect का, कि जब सोर्स और ऑब्जर्वर के दरमियान एक रिलेटिव मोशन होती है तो उस रिलेटिव मोशन की वजह से फ्रीक्वेंसी में अपेरेंट चेंज आएगा, and that is called Doppler's Effect. तो मैं स्टेटमेंट को लिखता हूं और फिर स्टेटमेंट से ही हम रिजल्ट्स की तरफ जाएंगे। तो स्टेटमेंट है apparent change in the frequency of wave. अब यहाँ सवाल ये पूछा जाता है कि Doppler's Effect किस किस्म की वेव के लिए एप्लीकेबल है? क्या ये मैकेनिकल वेव के लिए एप्लीकेबल है, क्या ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के लिए एप्लीकेबल है, या दोनों के लिए एप्लीकेबल है? क्या आंसर इसका देंगे? और क्या वाटर वेव्स में भी डॉपलर इफेक्ट होता है? क्या लाइट में Doppler's Effect होता है? जी, इसका आंसर होगा ऑल टाइप्स ऑफ वेव। हमारे पास जितनी भी वेव्स की टाइप हैं उन तमाम वेव की टाइप्स के अंदर हमारे पास Doppler's Effect प्रोड्यूस होता है। तो यहाँ पर वेव के हवाले से याद रखिएगा कि हमारे पास वेव चाहे मैकेनिकल वेव हो और चाहे हमारे पास इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव हो, या हर एक के लिए एप्लीकेबल है। अब अपेरेंट चेंज फ्रीक्वेंसी में हो गया। ये जो स्टेटमेंट है ये क्या है? ये Doppler's Effect जो है उसका इफेक्ट है कि उसकी वजह से होता क्या है। अब क्यों होता है? Apparent change in the frequency of wave due to, अब कॉज की बात होने लगी है, ड्यू टू रिलेटिव मोशन। और किसके दरमियान relative motion? Relative motion between transmitter and receiver, या relative motion between source and observer, एक ही बात है। ट्रांसमीटर रिसीवर या सोर्स एंड ऑब्जर्वर, अगर रिलेटिव मोशन होगी तो हमारे पास रिलेटिव मोशन की वजह से फ्रीक्वेंसी में अपेरेंट चेंज आएगा। अब ये जो रिलेटिव मोशन होती है इसकी पहचान क्या है? कैसे पता चलेगा कि हमारे पास दो बॉडीज के दरमियान रिलेटिव मोशन है या नहीं है? बड़ा आसान सा तरीका है। जब भी रिलेटिव मोशन होगी तो उन दोनों बॉडीज के दरमियान जो डिस्टेंस होगा वो चेंज हो रहा होगा, और अगर दो बॉडीज के दरमियान डिस्टेंस चेंज नहीं हो रहा, इसका मतलब वहाँ रिलेटिव मोशन नहीं है, और अगर रिलेटिव मोशन नहीं है वहाँ Doppler's Effect अप्लाई नहीं होगा, और अगर Doppler's Effect अप्लाई नहीं होगा तो फ्रीक्वेंसी भी चेंज नहीं होगी। जैसे एग्जाम्पल ली जाती है सर्कुलर मोशन में कि सर्कुलर मोशन में अगर सोर्स सेंटर पर है, ऑब्जर्वर उसके सरकमफेरेंस के अलोंग घूम रहा है, तो क्या सर्कुलर मोशन में अगर फिक्स एक्सिस होगा तो क्या ऑब्जर्वर और सोर्स के दरमियान जो डिस्टेंस है वो चेंज होगा? नो। इसका मतलब क्या होगा? यहाँ पर अपेरेंट फ्रीक्वेंसी और रियल फ्रीक्वेंसी सेम होंगे। यहाँ Doppler's Effect अप्लाई नहीं हो रहा क्योंकि रिलेटिव मोशन नहीं है। सेम केस अगर एक और लिया जाए कि अगर हमारे पास दो कार्स हैं और दोनों कार्स मूव कर रही हैं सेम डायरेक्शन में विद सेम वेलोसिटी, अगर दोनों मूव कर रहे हैं सेम डायरेक्शन में विद सेम वेलोसिटी तो क्या होगा? यहां पर भी हम लोग ये देखेंगे कि अगर दोनों की वेलोसिटी सेम है, डायरेक्शन भी सेम है, तो रिलेटिव वेलोसिटी जीरो, क्योंकि किसी भी पॉइंट पे दोनों के दरमियान जो डिस्टेंस होगा वो चेंज नहीं होगा। तो यहाँ अगर ये हॉर्न बजाता है, ये सोर्स है और ये ऑब्जर्वर है, तो अब भी हम कहेंगे कि हमारी अपेरेंट फ्रीक्वेंसी और रियल फ्रीक्वेंसी सेम है। ट्रेन में एक मुसाफिर बैठा हुआ है, अगर किसी प्लेटफॉर्म पे ट्रेन रुकती है या ट्रेन वहाँ से चल पड़ती है, तो क्या जो मुसाफिर बैठा होगा ट्रेन के अंदर उसको फ्रीक्वेंसी में चेंज फील होगा या नहीं होगा? और जो बंदा प्लेटफॉर्म पे खड़ा होकर उस आवाज़ को सुन रहा है, क्या उसके लिए चेंज होगा या नहीं होगा? क्या इसका आंसर देंगे? एक वो मुसाफिर है जो ट्रेन में बैठा हुआ है और एक वो मुसाफिर है जो ट्रेन का वेट कर रहा है।
नो किस केस में और यस किस केस में, दोनों बताएं। बिल्कुल, जो बैठा होगा उसके लिए चेंज नहीं होगा क्योंकि उसकी रिलेटिव मोशन ज़ीरो है, लेकिन जो वेट कर रहा है उसमें रिलेटिव मोशन है तो उसके लिए चेंज आएगा। तो सबसे आसान पहचान है कि डिस्टेंस का चेंज होना। अगर हमारे पास डिस्टेंस चेंज हो रहा है बिटवीन ऑब्जर्वर एंड सोर्स, इसका मतलब Doppler's Effect अप्लाई होगा। अब जो डिस्टेंस का चेंज है रिलेटिव मोशन की वजह से, ये दो तरह का होगा। क्या? या तो रिलेटिव मोशन की वजह से ऑब्जर्वर और सोर्स के दरमियान डिस्टेंस बढ़ जाएगा, जब दूर जा रहे होंगे डिस्टेंस बढ़ेगा, और या फिर रिलेटिव मोशन की वजह से दोनों के दरमियान जो डिस्टेंस होगा वो कम हो जाएगा। तो Doppler's Effect ये कहता है कि अगर रिलेटिव मोशन की वजह से डिस्टेंस इंक्रीज होगा तो हमारी जो फ्रीक्वेंसी होगी वो क्या कर जाएगी, डिक्रीज कर जाएगी। फ्रीक्वेंसी डिक्रीज करने का मतलब होगा कि अपेरेंट फ्रीक्वेंसी एक्चुअल फ्रीक्वेंसी से कम हो जाएगी, और अगर रिलेटिव मोशन की वजह से डिस्टेंस डिक्रीज करेगा तो हमारी जो फ्रीक्वेंसी है वो क्या कर जाएगी, इंक्रीज कर जाएगी। और फ्रीक्वेंसी के इंक्रीज करने का मतलब है कि हमारी रिलेटिव फ्रीक्वेंसी या अपेरेंट फ्रीक्वेंसी एक्चुअल फ्रीक्वेंसी से ज़्यादा हो जाएगी। ये इसके रिजल्ट पता चले। मोशन की वजह से डिस्टेंस चेंज होता है, डिस्टेंस या तो फासले को बढ़ाता है या फासले को कम करता है। फासला बढ़ेगा फ्रीक्वेंसी कम हो जाएगी, फासला कम होगा फ्रीक्वेंसी ज़्यादा हो जाएगी। अब इनके अपने दो दो केसेस हैं कि कब हमारे पास इंक्रीज करता है और कब हमारे पास डिस्टेंस डिक्रीज करता है। कब डिस्टेंस इंक्रीज करेगा? पहला case, when observer is moving away from source, अगर ऑब्जर्वर सोर्स से अवे मूव करेगा। और कब हमारे पास दूसरा केस बनेगा, जब फासला बढ़ेगा, जब सोर्स मूव करे ऑब्जर्वर मूव ना करे। When source is moving, when source is moving away from observer. और बाकी दो केस इसके रिवर्स बन जाएंगे, और वो दो केस रिवर्स क्या हमारे पास बनेंगे, वो केस बनेंगे जब डिस्टेंस कम हो रहा है, इसका मतलब ऑब्जर्वर मूव कर रहा है towards, observer is moving towards the source, या ऑब्जर्वर अगर मूव नहीं कर रहा, सोर्स अकेला मूव कर रहा है, तो लिखेंगे source is moving away from observer. अब मेरा आपसे सवाल एक है, जब ऑब्जर्वर मूव करता है तो फ्रीक्वेंसी का चेंज क्या स्पीड के चेंज होने की वजह से आता है या वेवलेंथ के चेंज होने की वजह से आता है?
और जब ऑब्जर्वर की जगह सोर्स मूव करेगा तो तब अपेरेंट फ्रीक्वेंसी का चेंज क्या स्पीड के चेंज होने की वजह से आता है या वेवलेंथ के चेंज होने की वजह से आता है? क्वेश्चन मेरा ये है कि जब ऑब्जर्वर मूव करता है तो फ्रीक्वेंसी का चेंज किस वजह से आता है, और जब सोर्स मूव करता है तो फ्रीक्वेंसी का चेंज किस वजह से आता है। ये मैं पॉइंट यहाँ पर लिख देता हूँ आपको, आप अगर ये पॉइंट आपको पता है तो इजीली आपके Doppler's Effect के केसेस कवर हो जाते हैं। अगर हमारे पास ऑब्जर्वर मूव करेगा तो याद रखिएगा ऑब्जर्वर के मूव करने की वजह से आपकी जो स्पीड है वो चेंज होती है और आपकी जो वेवलेंथ होगी वो कांस्टेंट रहेगी वेव की। और आप जानते हैं कि स्पीड का फ्रीक्वेंसी के साथ क्या रिलेशन है, डायरेक्ट। इसका मतलब जब हमारे पास ऑब्जर्वर मूव होता है तो फ्रीक्वेंसी का चेंज स्पीड की वजह से होता है। और दूसरा केस क्या है, दूसरा केस हमारे पास है मोशन ऑफ सोर्स। जब सोर्स मूव करेगा तब क्या होगा, सोर्स के मूव करने की वजह से याद रखिएगा आपकी स्पीड वो कांस्टेंट रहती है। और क्या चीज़ चेंज हो रही होती है, आपकी वेवलेंथ चेंज हो रही होती है। और वेवलेंथ का फ्रीक्वेंसी के साथ क्या रिलेशन है, इनवर्स। इसका मतलब वेवलेंथ बढ़ेगी तो फ्रीक्वेंसी क्या होगी, वो कम हो जाएगी। तो अगर आपको ये पॉइंट पता है, आप ये चारों केसेस के आंसर इजीली लिख सकते हैं कि ऑब्जर्वर के मूव करने से क्या होगा और सोर्स के मूव होने से क्या होगा। अब होता असल में क्या है, जब सोर्स मूव कर रहा होता है ऑब्जर्वर की तरफ, तो सोर्स और ऑब्जर्वर के दरमियान जो वेव्स होती हैं वो इकट्ठी हो रही होती हैं। और वेव्स के इकट्ठे होने का मतलब क्या है, वेव्स के इकट्ठे होने का मतलब है कि उनके दरमियान फासला कम हो रहा होगा। जब फासला कम होगा वेवलेंथ कम हो जाएगी। और जब सोर्स ऑब्जर्वर से अवे मूव करेगा तो क्या होगा, वेव एक्सपैंड एक तरह से हो रही होंगी। जब वेव एक तरह से एक्सपैंड हो रही होंगी तो वेवलेंथ बढ़ जाएगी। जब वेवलेंथ बढ़ जाएगी तो ऑटोमेटिकली फ्रीक्वेंसी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। लेकिन ऑब्जर्वर के सोर्स की तरफ मूव करने से या ऑब्जर्वर के सोर्स से अवे मूव करने से सोर्स की वेवलेंथ को फर्क नहीं पड़ेगा। किसको फर्क पड़ेगा कि उस ऑब्जर्वर की तरफ कितनी वेव्स पहुंच रही हैं। जब ऑब्जर्वर टुवर्ड्स मूव करेगा तो वो उसके पास ज्यादा वेव्स पहुंचेंगी, फ्रीक्वेंसी बढ़ जाएगी। और जब ऑब्जर्वर दूर मूव करेगा, नंबर ऑफ वेव्स उस तक कम पहुंचेंगी, फ्रीक्वेंसी क्या होएगी, वो कम हो जाएगी। तो ये पॉइंट आपको अगर याद है कि क्या चीज़ चेंज होती है तो आप इजीली अब इनके आंसर लिख सकते हैं। अब मैं क्या लिखूंगा वन बाय वन, अब देखते जाइएगा कि जब ऑब्जर्वर मूव कर रहा है अवे फ्रॉम सोर्स तो क्या होगा, हमारी जो स्पीड होती है साउंड की वो कम हो जाती है। कितनी कम, जिस स्पीड से ऑब्जर्वर मूव करेगा वो उसमें से सब्ट्रैक्ट हो जाएगा।
और इसके अकॉर्डिंग जब हम फ्रीक्वेंसी का फार्मूला बनाते हैं तो क्या बनता है? F dash is equal to V minus U naught over V into F. और अगर हमसे एग्जामिनर पूछे कि वेवलेंथ में क्या चेंज आएगा तो हम क्या कहेंगे? अपेरेंट वेवलेंथ और एक्चुअल वेवलेंथ सेम, क्योंकि हमें पता है ऑब्जर्वर के मूव होने से फ्रीक्वेंसी चेंज स्पीड की वजह से होती है, वेवलेंथ की वजह से नहीं होती। जब सोर्स मूव करेगा अवे फ्रॉम ऑब्जर्वर तो क्या होगा? वेवलेंथ बढ़ जाएगी। जो एक्चुअल वेवलेंथ है उसमें डेल्टा लैम्डा ऐड हो जाएगा, और डेल्टा लैम्डा सोर्स के मूव करने की वजह से होता है। ये रेड शिफ्ट वाला पॉइंट जो है, ये क्वेश्चन आया करता है कि कैसे पता चलता है कि हमारी यूनिवर्स एक्सपेंड हो रही है, और रीजन उसकी क्या है? रेड शिफ्ट। कि अगर हम स्पेस की इमेजेस को देखते हैं तो वो जो रेडनेस हमें नजर आती है वो क्यों है? वो रेड शिफ्ट की वजह से है। और रेड शिफ्ट कब होता है? जब वेवलेंथ बढ़ती है। और वेवलेंथ कब बढ़ती है? जब चीज़ें अवे मूव कर रही होती हैं, एक्सपैंड हो रही होती हैं। और इस वेवलेंथ के बढ़ने से जब हम फ्रीक्वेंसी के रिजल्ट को लिखते हैं तो क्या लिखते हैं? V over V plus U S into F. और यहां पर अगर वेवलेंथ पूछी जाए तो अब ये नहीं कहना कि वेवलेंथ कांस्टेंट है, अब वेवलेंथ चेंज होगी। क्या चेंज होगी? फ्रीक्वेंसी का वेवलेंथ से क्या रिलेशन है? इनवर्स। तो फ्रीक्वेंसी के फार्मूला को उल्टा कर दें, वेवलेंथ का फार्मूला बन जाएगा, तो ये बन जाएगा V plus U S over V into lambda. अब अगर आप इन रिजल्ट्स को कंपेयर करें तो फ्रीक्वेंसी के अगर मैं पहले इस रिजल्ट को देखता हूं तो डिनोमिनेटर बड़ा है, न्यूमरेटर छोटा है, इस वजह से एफ डैश कम है। और यही बात मैंने ऊपर कही थी कि फ्रीक्वेंसी डिक्रीज कर जाती है। ये बात यहां पर देखें, इस केस में डिनोमिनेटर बड़ा है, न्यूमरेटर छोटा है, इसका मतलब हमारी फ्रीक्वेंसी कम हो जाएगी। लेकिन वेवलेंथ के केस में डिनोमिनेटर बड़ा है, छोटा है, न्यूमरेटर बड़ा है, तो वेवलेंथ क्या होएगी? वो इंक्रीज कर जाएगी। अब आए ऑब्जर्वर जब मूव करेगा टुवर्ड्स या सोर्स मूव करेगा टुवर्ड्स, अब क्या होगा? अब अगर ऑब्जर्वर मूव करेगा टुवर्ड्स तो स्पीड बढ़ेगी, आवाज जल्दी पहुंचती है, number of waves per second बढ़ जाती हैं। और इससे अगर फ्रीक्वेंसी के फार्मूला को लिखेंगे तो क्या लिखेंगे? V plus U naught over V into F. और वेवलेंथ ऑब्जर्वर की मूव होने से चेंज नहीं होती। लेकिन जब सोर्स मूव करेगा टुवर्ड्स, वेव्स बंडल हो जाएंगी, इकट्ठी हो जाएंगी, इकट्ठी होंगी, तंग हो जाएंगी, हमारी वेवलेंथ डिक्रीज कर जाएगी।
और जब हम फ्रीक्वेंसी के फार्मूला को लिखेंगे तो क्या रिजल्ट होगा? V over V minus U S into F. और वेवलेंथ अगर लिखना है, इसको रिवर्स कर दें। जब रिवर्स करेंगे तो V minus U S over V into lambda. अब इनके रिजल्ट्स क्या होंगे? अब इस केस में देखें डिनोमिनेटर छोटा है, न्यूमरेटर बड़ा है। हम क्या कहेंगे? जब टुवर्ड्स मूव करेगा ऑब्जर्वर, फ्रीक्वेंसी बढ़ जाएगी। और अगर मैं इस केस को देखूं तो न्यूमरेटर छोटा है, जो बड़ा है, डिनोमिनेटर छोटा है, अब भी फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी, फ्रीक्वेंसी बढ़ जाएगी। और जब फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी तो वेवलेंथ कम हो जाएगी। अब ये हैं इसके चार केसेस जो आपको आइडिया देते हैं कि हमारे पास टुवर्ड्स और अवे जब मूव करेंगे तो हमारे रिजल्ट्स क्या आते हैं। अब ये जो चारों फार्मूलाज हैं, ये आप एक फार्मूला से भी याद रख सकते हैं कि अगर आपको एक सिंगल फार्मूला पता है तो उस सिंगल फार्मूला से ये चारों केसेस हो सकते हैं। और वो फार्मूला क्या है? V minus U naught over V minus U S into F. ये अकेला फार्मूला आपको ये चारों केसेस बता सकता है। कैसे? फर्ज करें ये स्पीकर आपके पास क्या है, ये सोर्स है और सामने एक ऑब्जर्वर है। अब साउंड की जो स्पीड है उसकी डायरेक्शन हमेशा सोर्स से अवे है, तो v की डायरेक्शन ये है v। अब ऑब्जर्वर की बात कर लेते हैं। अब ऑब्जर्वर की दो डायरेक्शंस हैं, या तो ऑब्जर्वर मूव कर रहा होगा टुवर्ड्स द सोर्स या ऑब्जर्वर मूव करेगा अवे फ्रॉम सोर्स। अब आपको इस बेस पे साइंस का याद रखना है। जब ऑब्जर्वर मूव करेगा टुवर्ड्स द सोर्स तो क्या you not we के अलोंग है या वी के ऑपोजिट है? जब ऑब्जर्वर मूव करेगा टुवर्ड्स द सोर्स तो क्या you not we के अलोंग है या वी के ऑपोजिट है? ऑपोजिट है, तो साइन क्या आएगा? नेगेटिव। साइन क्या आएगा? नेगेटिव। और जब नेगेटिव साइन आएगा तो जब मैं यहां पर नेगेटिव पुट करूंगा तो ये इसको क्या बना देगा? ये इसको बना देगा पॉजिटिव। अदनान आसिम गलती कर रहे हैं, गौर से देखें क्या हो रहा है। मैं इसको रिपीट करता हूं। जब ऑब्जर्वर, अच्छा आप डायरेक्शन की बात कर रहे हैं, ठीक है, मैं समझा साइन को देख रहे हैं, ठीक है। जब ऑब्जर्वर मूव करेगा टुवर्ड्स द सोर्स तो उसकी डायरेक्शन स्पीड के क्या है? ऑपोजिट। तो क्या करेंगे हम? You not के साथ साइन क्या लगाएंगे? नेगेटिव। और जब ऑब्जर्वर मूव करेगा अवे तो अवे मूव करते हुए जो डायरेक्शन v की है वही you not की है, यहाँ साइन क्या आएगा, पॉजिटिव। अब आपने करना क्या है, ये जो बेसिक फार्मूला है फ्रीक्वेंसी का, आपने यहाँ पर इन साइंस को सब्स्टिट्यूट कर देना। जब आप साइंस को सब्स्टिट्यूट करेंगे तो देखें पहले केस में साइन क्या है, नेगेटिव, यहां पर नेगेटिव पुट करेंगे तो ये फार्मूला क्या बन जाएगा, v negative negative positive U naught. और अगर सोर्स रेस्ट पर है तो नीचे आएगा v, क्योंकि यू एस जीरो है, ये फार्मूला बन गया। दूसरे केस में जब वो अवे मूव कर रहा है तो साइन क्या आएगा, पॉजिटिव। क्यों? क्योंकि you not और v की डायरेक्शन क्या है, सेम। तो फार्मूला यहां positive sign, positive negative negative, formula बन जाएगा v minus U naught over v into F. तो ये बेसिक लॉजिक है कि हमारे जो फार्मूलाज हैं उसमें नेगेटिव और उसमें पॉजिटिव साइन क्यों आ रहा होता है। तो जब ऑब्जर्वर की वेलोसिटी साउंड की वेलोसिटी के ऑपोजिट, तो ऑब्जर्वर की वेलोसिटी में नेगेटिव साइन आएगा, और जब ऑब्जर्वर की वेलोसिटी साउंड की वेलोसिटी के अलोंग, तो साइन क्या आएगा, पॉजिटिव, उसके अकॉर्डिंग ये चेंज हो जाएंगे। अब मैं आपको बाकी दो केसेस भी बता दूं। अब अगर ऑब्जर्वर मूव ना करे, अगर मूव करे सोर्स, अब सोर्स मूव करेगा या तो ऑब्जर्वर के टुवर्ड्स या ऑब्जर्वर के अवे, ऑब्जर्वर रेस्ट पर है, दोबारा वही केस बन जाता है। अब अगर ये अवे मूव करेगा तो आपने देखना है कि सोर्स की स्पीड क्या साउंड की स्पीड के अलोंग है या ऑपोजिट है, और जब ये टुवर्ड्स मूव करेगा तो क्या साउंड की स्पीड क्या सोर्स की स्पीड के अलोंग है या ऑपोजिट है, इसके मुताबिक साइन लगा लें। इस केस में जब सोर्स टुवर्ड्स मूव करेगा तो साउंड की स्पीड और सोर्स की स्पीड अलोंग है, पॉजिटिव साइन आएगा, और जब सोर्स अवे मूव करेगा तो साउंड की स्पीड और सोर्स की स्पीड ऑपोजिट है, साइन क्या आएगा, नेगेटिव। अब दोनों फार्मूलाज को यहां सब्स्टिट्यूट करके चेक कर लें। अब चेक करें, ऑब्जर्वर मूव नहीं कर रहा, ऊपर वी आएगा। पहले केस में नेगेटिव साइन है तो नेगेटिव नेगेटिव क्या हो जाएगा, पॉजिटिव, नीचे आ जाएगा v plus U S into F. और इस केस में जब अवे की जगह टुवर्ड्स मूव करेगा, साइन क्या है, पॉजिटिव, जब नीचे पॉजिटिव तो पॉजिटिव नेगेटिव नेगेटिव आएगा, फार्मूला क्या बन जाएगा, v over v minus U S into F. तो यानी अगर आपको ये फार्मूला पता है जो मैंने यहां पर लिखा, तो आप ये चारों केसेस जो ऊपर हैं उनको आप इसी फार्मूला से सॉल्व कर सकते हैं।
ख्याल क्या करना है, बस ख्याल ये करना है कि यू नॉट के साथ पॉजिटिव नेगेटिव कब आएगा, यू एस के साथ पॉजिटिव नेगेटिव कब आएगा। मैं इसको रिपीट करने लगा हूं। जब साउंड की स्पीड के अलोंग ऑब्जर्वर की स्पीड होगी तो पॉजिटिव साइन आएगा, जब ऑब्जर्वर की स्पीड साउंड की स्पीड के ऑपोजिट होगी तो साइन क्या आएगा, नेगेटिव आएगा। दूसरी केस सोर्स के लिए, जब साउंड की स्पीड के अलोंग सोर्स मूव करेगा तो साइन क्या आएगा, पॉजिटिव, और जब सोर्स मूव करेगा साउंड की स्पीड के अगेंस्ट तो साइन क्या आएगा, नेगेटिव। तो ये चीज़ें अगर आपको पता है आप इजीली इन चारों केसेस को इस सिंगल फार्मूला से कर सकते हैं। और कई दफ़ा आपके क्वेश्चन में दोनों मूव कर रहे होते हैं तो तब भी आप इन्हीं चीज़ को यूज़ करेंगे कि अगर दोनों मूव कर रहे हैं तो क्या टुवर्ड्स मूव कर रहे हैं या अवे मूव कर रहे हैं, उनको यूज़ करें, आप इजीली इस फार्मूला से उन क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। तो ये केसेस हमारे पास जो थे ये आप लोगों ने इसको रिवाइज कर लेना है, ये मैंने केसेस बताए। और बेस्ट ये है कि आप इस फार्मूला को एक दफ़ा याद रखें और इससे सारे केसेस को बनाएं। जैसे ऊपर स्टेशनरी वेव के अंदर सिंगल फार्मूलाज हैं, उन सिंगल फार्मूलाज को याद करें, सारे हार्मोनिक, सारे ओवरटोन कवर हो जाते हैं। इसी तरह Doppler's Effect के अंदर भी ये सिंगल एक फार्मूला है, इसको याद करें, आप सारे केसेस को इजीली कवर कर सकते हैं। तो ये आपने प्रैक्टिस करनी है। अब लास्ट में मैं आपको रेड शिफ्ट और ब्लू शिफ्ट का बता दूं, जो इसके एप्लीकेशंस हैं वो कल ही हम करेंगे। रेड शिफ्ट और ब्लू शिफ्ट क्या है? देखिए, रेड की जो वेवलेंथ है वो ज़्यादा है, सबसे आसान तरीका याद रखने का, और जो ब्लू है उसकी वेवलेंथ कम है। तो पहली चीज़ तो अगर आपको ये पता है कि रेड की वेवलेंथ ज़्यादा होती है एज कंपेयर टू ब्लू, आप इजीली बता सकते हैं कि रेड शिफ्ट और ब्लू शिफ्ट का मतलब क्या है। रेड शिफ्ट है, इसका मतलब है कि लाइट की जो वेवलेंथ है वो बढ़ रही है। ब्लू शिफ्ट है, इसका मतलब लाइट की वेवलेंथ कम हो रही है। जो स्पेक्ट्रम है वो टुवर्ड्स रेड या टुवर्ड्स ब्लू शिफ्ट करता है, जो ऑब्जर्व हम करते हैं लाइट को। अब जब वेवलेंथ बढ़ रही होती है, ये कब पॉसिबल है? ऑब्जर्वर के मूव करने से तो कभी वेवलेंथ चेंज नहीं होती। इसका मतलब रेड शिफ्ट और ब्लू शिफ्ट पर्टिकुलरली सोर्स की मोशन के हवाले से है। तो वेवलेंथ कब बढ़ती है? जब लाइट सोर्स कहाँ मूव करेगा? अवे। तो light source is moving away. और वेवलेंथ कब कम होती है? जब लाइट सोर्स कहाँ मूव करता है? टूवर्ड्स।
अब रेड शिफ्ट और ब्लू शिफ्ट किसके लिए यूज होते हैं? ये बेसिकली मोशन ऑफ स्टार्स के लिए यूज होते हैं। तो हम कंक्लूड क्या करेंगे? हम कंक्लूड ये करेंगे कि अगर कोई स्टार अर्थ से अवे जाएगा तो ये कहलाएगा रेड शिफ्ट। क्यों? क्योंकि इस केस में जो वेवलेंथ होगी वो बढ़ रही होगी। और अगर कोई स्टार अर्थ के टुवर्ड्स मूव कर रहा होगा तो सोर्स के टुवर्ड्स मूव करने से जो वेवलेंथ होती है वो डिक्रीज कर रही होती है, तो इस शिफ्ट का नाम क्या होगा? Blue shift. तो रेड शिफ्ट और ब्लू शिफ्ट ये हमारे पास सबसे मेन एप्लीकेशन है Doppler's Effect की। और इसका पर्पस क्या होता है? इसका पर्पस स्टार्स की मोशन को डिटेक्ट करना होता है। तो ये बात हमने ऊपर जब केसेस पढ़े थे तो वहां भी की थी कि जब सोर्स मूव करता है अवे तो वेवलेंथ बढ़ती है। ये बेसिकली आपके रेड शिफ्ट को शो करता है। और जब सोर्स मूव करता है टुवर्ड्स, वेवलेंथ कम होती है, तो ये किसे शो करेगा? ये शो करेगा ब्लू शिफ्ट को। Doppler's Effect की एप्लीकेशंस। डॉपलर इफेक्ट के बारे में हमने पढ़ा था कि डॉपलर इफेक्ट क्या है। Apparent change in the frequency of wave when there is a relative motion between source and observer. चाहे ऑब्जर्वर सोर्स की तरफ मूव करे या सोर्स ऑब्जर्वर की तरफ मूव करे, तो जब भी रिलेटिव मोशन होती है तो रिलेटिव मोशन की वजह से हमारे पास अपेरेंट चेंज आता है फ्रीक्वेंसी में। फिर दो चीज़ें हमने कल डिस्कस की, उनको मैं दोबारा बता दूं कि ऑब्जर्वर मूव करता है और सोर्स मूव करता है तो फ्रीक्वेंसी में चेंज किस वजह से आता है। तो ऑब्जर्वर जब मूव करेगा तो हमारे पास स्पीड में चेंज आएगा, वेवलेंथ कांस्टेंट रहेगी जिसकी वजह से फ्रीक्वेंसी चेंज होती है। और सोर्स अगर मूव करेगा तो हमारी स्पीड कांस्टेंट रहती है, वेवलेंथ चेंज होती है और वेवलेंथ के चेंज होने की वजह से फ्रीक्वेंसी में चेंज आता है। तो ये कंडीशंस आप लोगों ने याद रखनी है, क्योंकि हम जब किसी भी रिलेशन की बात करते हैं कि लेट से हमारा रिलेशन है v is equal to F lambda या F is equal to v by lambda, तो अगर फ्रीक्वेंसी का रिलेशन हमारे पास v के साथ होगा तो लैम्डा कांस्टेंट होगा, और अगर फ्रीक्वेंसी का रिलेशन लैम्डा के साथ होगा तो हमारा v जो होगा वो कांस्टेंट होगा। तो यही चीज़ हम यहाँ पर देखते हैं कि अगर Doppler's Effect के अंदर हमारे दो डिफरेंट केसेस बनते हैं तो एक केस में फ्रीक्वेंसी की वेरिएशन स्पीड की वजह से होती है और वेवलेंथ कांस्टेंट रहती है, तो दूसरे केस में फ्रीक्वेंसी की वेरिएशन वेवलेंथ की वजह से होती है और हमारी जो स्पीड होती है वो कांस्टेंट रहती है। और आप इजीली बता सकते हैं ये कौन सा केस है। ये पहला केस हमारे पास क्या है, when observer is moving relative to source, कि अगर हमारे पास ऑब्जर्वर मोशन में हो सोर्स के रिलेटिव तो तब हमारा ये पहला केस अप्लाई होता है। और अगर दूसरे केस की बात करें कि फ्रीक्वेंसी का वेवलेंथ के साथ कब रिलेशन होगा, तब जब हम ये कहेंगे कि when source is moving relative to observer, और चाहे वो टुवर्ड्स मूव करे अवे मूव करे, वो बात की बात है। और अगर इनके रिलेशंस को भी हम यहाँ पर रिवाइज करें तो हमारे पास इनके रिलेशंस क्या बनते हैं वो आपको पता होने चाहिए। जब हमारे पास ऑब्जर्वर मूव करेगा तो ऑब्जर्वर के मूव करने से दो रिलेशन हमारे पास बनते हैं। इसको मैं लिखूंगा v plus minus u naught over v into f। अगर टुवर्ड्स मूव करेगा पॉजिटिव साइन, अगर अवे मूव करेगा तो नेगेटिव साइन। और इसी तरह अगर मैं सेकंड में फार्मूला लिखता हूँ फ्रीक्वेंसी का, तो हमें पता है कि सोर्स के केस में जो सोर्स की स्पीड है वो डिनोमिनेटर में आता है। अगर टुवर्ड्स मूव करेगा नेगेटिव साइन, और अगर अवे मूव करेगा तो पॉजिटिव साइन, और साथ मल्टीप्लाई क्या होगा, फ्रीक्वेंसी मल्टीप्लाई हो रही होगी। तो ये केसेस हमें पता है और इन्हीं से रिलेटेड हमारे सारे के सारे क्वेश्चन इस टॉपिक में आते हैं। तो ये फार्मूलाज अगर हमें याद हों, इनकी कंडीशंस याद हों, हम इजीली इन क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं। Doppler's Effect की एप्लीकेशंस, सबसे पहले हम बात करते हैं रेडार की। रेडार किसकी एब्रीवेशन है? अगर मैं आप लोगों से पूछता हूँ एब्रीवेशन किसकी है? Radio waves detection and ranging. याद रखिए इसमें गलती जो होती है, जो कई दफ़ा एग्जामिनर भी यहाँ पर एक क्रिएट करता है, वो ये कि वो ए को एम्पलीफिकेशन कह देता है, तो वो गलत होगा। ये radio waves amplification and ranging नहीं है, क्योंकि इसमें किसी भी तरह की एम्पलीफिकेशन नहीं होती। ये सिंपल हमारे पास एक ट्रांसमिशन और रिसीव, रिसीविंग फिनोमेना है कि रेडियो वेव्स को ट्रांसमिट किया जाता है, वो ऑब्स्टेकल से टकरा के वापस आता है, उनको रिसीव करते हैं, और रिसीव करने की बेस पर हम बताते हैं कि क्या हमारा ऑब्स्टेकल टुवर्ड्स मूव कर रहा है या अवे मूव कर रहा है। तो radar is an abbreviation of radio waves detection and ranging. अब हमारे पास रेडार किस तरह से यूज होता है, अगर हम रेडार की वर्किंग को ब्रीफली डिस्कस करें तो आपको पता होना चाहिए कि हमारे पास जो खुद रेडार है वो एज अ सोर्स बिहेव नहीं कर रहा होता, वो एज अ ऑब्जर्वर बिहेव कर रहा होता है। कैसे? फर्ज करिए हमारे पास रेडार है और इसने अपनी एक रेंज के अंदर किसी एक ऑब्स्टेकल को डिटेक्ट करना है। अब ऑब्स्टेकल में भी टुवर्ड्स मूव कर रहा हो और मे बी अवे मूव कर रहा हो, हर टाइम के ऊपर हमारे पास यहाँ से जो रेडियो वेव्स हैं वो एमिट हो रही हैं। अब ये जो रेडियो वेव्स हमारे पास एमिट हो रही होती हैं,
Here's a result from search.
वो हमारे पास उस ऑब्स्टेकल से क्या होंगी, रिफ्लेक्ट होंगी। अब अभी तक हमें ये लगता है कि जैसे ये जो हमारे पास रेडार है ये क्या है, सोर्स है, लेकिन नहीं होता। ये जो रेडियो वेव्स जब उस ऑब्स्टेकल से, उस प्लेन से टकराती हैं तो वहाँ से रिफ्लेक्ट होके वापस आती हैं। जब वहाँ से रिफ्लेक्ट होके वापस आएंगी तो इसका मतलब ये है कि जो ऑब्स्टेकल है जहाँ से रेडियो वेव्स रिफ्लेक्ट होंगी वो क्या बिहेव करेगा, वो बिहेव करेगा एज अ सोर्स, क्योंकि अब हमने इसको डिटेक्ट करना है। पहले वो सिर्फ और सिर्फ रेडियो वेव्स को सेंड कर रहा है, सिर्फ और सिर्फ ट्रांसमिशन हो रही है, लेकिन जैसे ही वो किसी ऑब्स्टेकल से टकराती हैं और टकरा कर हमारे पास वो रेडियो वेव्स वापस आती हैं तो वो ऑब्स्टेकल बिहेव करेगा एज अ सोर्स और ख़ुद रेडार बिहेव क्या करेगा, एज अ ऑब्जर्वर। तो ये पॉइंट याद रखना है कि हमारे पास सोर्स कौन है और ऑब्जर्वर कौन है। तो सोर्स है ऑब्स्टेकल, ऑब्जर्वर कौन है, रेडार। अब रेडार ने जब उन रेडियो वेव्स को ऑब्जर्व किया तो दो चांसेस हो सकते हैं, या तो फ्रीक्वेंसी बढ़ रही होगी या फ्रीक्वेंसी कम हो रही होगी। अगर तो फ्रीक्वेंसी बढ़ रही है, इसका मतलब ये कौन सा केस है, ये टुवर्ड्स वाला केस है कि सोर्स इज मूविंग टुवर्ड्स। और हमारे पास अगर फ्रीक्वेंसी डिक्रीज हो रही होगी तो ये कौन सा केस है, ये कौन केस होगा अवे का, कि हमारे पास ओवरऑल जो ऑब्स्टेकल है वो टुवर्ड्स मूव नहीं कर रहा, वो क्या मूव कर रहा है, उस रेडार से अवे मूव कर रहा है। अब रेडार को यूज किया जाता है एयर में, रेडार को कभी आप अंडर वाटर यूज नहीं करते। क्यों नहीं करते? क्योंकि हमारे पास रेडार में यूज होने वाली वेव्स कौन सी हैं, दे आर रेडियो वेव्स। और रेडियो वेव्स हमारे पास क्या हैं, दीज आर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स। और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की जो नेचर होती है वो क्या होती है, वो ट्रांसवर्स नेचर होती है। और ट्रांसवर्स नेचर के बारे में आप लोग जानते हैं कि ट्रांसफर नेचर फ्लूइड्स के अंदर प्रोपगेट नहीं करती, डेड हो जाती हैं। इस वजह से रेडार को हमेशा यूज़ किया जाता है एयर के अंदर, इन कभी भी हम वाटर में यूज़ नहीं करते। मैं इस पॉइंट को रिपीट कर देता हूँ कि हमारे पास जो रेडार है उसकी वर्किंग किस तरह से है। बहुत ज़्यादा डिटेल में हम बात नहीं करेंगे, सिर्फ और सिर्फ हमें यहाँ पर ये पॉइंट समझना है कि क्या radar as a source behave कर रहा होता है या ऑब्जर्वर बिहेव कर रहा होता है। तो radar as a observer behave करता है। जब ये रेडियो वेव्स को सेंड करेगा तो वो रेडियो वेव्स किसी ऑब्स्टेकल से रिफ्लेक्ट होकर वापस आएंगे। अब जब रेडियो वेव्स किसी ऑब्स्टेकल से रिफ्लेक्ट होती हैं तो जहां से वो रिफ्लेक्ट होंगी वो बिहेव क्या करेगा, एज अ सोर्स, क्योंकि अब उस रेडार ने उन रिफ्लेक्टेड वेव्स को ऑब्जर्व करना है। तो ऑब्जर्वर कौन है, रेडार। अब जब वो उन रिफ्लेक्टेड वेव्स को ऑब्जर्व करेगा तो दो चांस हो सकते हैं, या तो आने वाली जो वेव्स हैं उनकी फ्रीक्वेंसी क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी, और या दूसरा केस ये हो सकता है कि जो ऑब्जर्व वो करेगा फ्रीक्वेंसी उनकी क्या होएगी, डिक्रीज। तो अगर तो फ्रीक्वेंसी इंक्रीज हो रही है इसका मतलब जो ऑब्स्टेकल है वो मूव कर रहा है टुवर्ड्स द रेडार, और अगर फ्रीक्वेंसी डिक्रीज कर रही है इसका मतलब जो ऑब्स्टेकल हमारे पास है या प्लेन है वो मूव कर रहा है अवे फ्रॉम द रेडार।
और नेक्स्ट बात मैंने क्या कही थी कि रेडियो वेव्स इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स हैं, और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स की नेचर क्या है, वो ट्रांसवर्स है। इस वजह से इनको कभी भी लिक्विड्स में प्रेफर नहीं किया जाता। क्यों नहीं किया जाता? क्योंकि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की स्पीड हमारे पास लिक्विड्स में जाकर क्या हो जाएगी, वो कम हो जाएगी। इन्हें एयर में प्रेफर किया जाएगा क्योंकि एयर में स्पीड लाइट की या रेडियो वेव्स की ज़्यादा है as compare to the water. Next हमारे पास जो दूसरी एप्लीकेशन आती है जो अंडर वाटर हम यूज़ करते हैं वो है सोनार। अब सोनार भी हमारे पास एक्रोनाइम है किसका? Sonar stands for sound waves navigation. इसमें एस साउंड वेव्स को शो करता है, एस ओ, जो एन शो करता है वो नेविगेशन को शो करता है, और आर हमारे पास शो करता है रेंजिंग को। और सोनार के बारे में याद रखिएगा कि सोनार के अंदर हमारे पास यूज़ क्या होते हैं, साउंड। और कौन सा साउंड? इसमें अल्ट्रासाउंड यूज़ होता है। और अल्ट्रासाउंड के बारे में मैंने बताया था कि अल्ट्रासाउंड वेव्स कौन सी होती हैं जिनकी फ्रीक्वेंसी 20 किलो हर्ट्ज से ज़्यादा होती है, जिनकी फ्रीक्वेंसी 20 किलो हर्ट्ज से ज़्यादा होती है। सोनार को यूज़ करेंगे अंडर वाटर क्योंकि साउंड क्या है, साउंड मैकेनिकल वेव, और मैकेनिकल वेव कौन सी, लॉन्गिट्यूडनल। और जो लॉन्गिट्यूडनल वेव्स हैं ये हमारे पास डेंसर के अंदर ज़्यादा स्पीड से मूव करती हैं। जो काम रेडार करता है जिस तरह से, वही काम सोनार करेगा। लेकिन किस पर्पज़ के लिए यूज़ होता है? ये यूज़ होता है टू मेजर सी बेड। अब सी बेड मेजर करने का मतलब क्या है? सी बेड का मतलब होता है डेप्थ ऑफ सी। ये साउंड वेव रिफ्लेक्ट होकर वापस आती हैं और वहां से हम डेप्थ को फाइंड करते हैं। इसके अलावा इनको यूज़ किया जाता है अंडर वाटर माइंस के लिए। सेम काम, ऑब्स्टेकल क्या सबमरीन के रास्ते में है या नहीं है। इसके अलावा अंडर वाटर मेरीन लाइफ, इनकी डिटेक्शन के लिए भी इनको यूज़ किया जाता है। और ऑब्वियसली जो एनिमी है उसकी सबमरीन या उसके भी किसी भी तरह की वॉर मशीन को अंडर वाटर डिटेक्ट करने के लिए भी हम सोनार को यूज़ करते हैं। और सोनार में भी यही काम होगा कि सोनार जो खुद डिवाइस है वो बिहेव करेगी एज अ ऑब्जर्वर, और जिस जगह से साउंड वेव रिफ्लेक्ट होकर वापस आएंगी वो क्या बिहेव करेगा, एज अ सोर्स। तो अगर तो हमारे पास फ्रीक्वेंसी बढ़ रही है इसका मतलब ऑब्स्टेकल की मोशन टुवर्ड्स है, और अगर फ्रीक्वेंसी कम हो रही है इसका मतलब उसकी मोशन क्या है, अवे है। इसको आप यूं भी कह सकते हैं कि अगर फ्रीक्वेंसी बढ़ रही है तो ऑब्जर्वर और सोर्स के दरमियान जो डिस्टेंस है वो क्या हो रहा है, कम हो रहा है। और अगर फ्रीक्वेंसी हमारे पास बढ़ने की जगह कम हो रही है that means observer और सोर्स के दरमियान डिस्टेंस वो इंक्रीज हो रहा है। तो मीन्स ये लाजमी नहीं होता कि हमारे पास सबमरीन जिसमें सोनार प्रेजेंट है वो रेस्ट पोजीशन में ही ये काम करेगा, वो मोशन में भी इस चीज़ को कर सकता है। तो तब हम क्या कहेंगे, अगर फ्रीक्वेंसी इंक्रीज हो रही है तो that means distance between observer जो खुद सोनार है एंड सोर्स, वो क्या कर रहा है, वो डिक्रीज कर रहा है। और अगर फ्रीक्वेंसी डिक्रीज कर रही है तो that means distance between observer and source is increasing. Next application हमारे पास Doppler's Effect के अंदर, डॉपलर इफेक्ट के अंदर जो नेक्स्ट हमारे पास एप्लीकेशन जिसकी बात हम कल कर चुके हैं वो हमारे पास है स्पीड ऑफ स्टार्स, कि क्या स्टार्स हमारे पास मूव कर रहे हैं टुवर्ड्स अर्थ या स्टार्स मूव कर रहे हैं अवे फ्रॉम अर्थ। अब एस्ट्रोनॉमर्स जो होते हैं वो डॉपलर इफेक्ट को यूज करते हैं to measure the speed of distant stars. और किस स्पेक्ट्रम के थ्रू ये मेजर हो रहा होता है, ये बेसिकली लाइन स्पेक्ट्रम को डिटेक्ट कर रहे होते हैं इन द लेबोरेटरी। अब जो लाइन स्पेक्ट्रम लेबोरेटरी में डिटेक्ट हो रहा होता है उसका दो तरह का बिहेवियर होता है हमारे पास, या तो वो शिफ्ट होगा टुवर्ड्स रेड कलर और या फिर वो शिफ्ट हो रहा होगा टुवर्ड्स ब्लू कलर। अब रेड और ब्लू ये किस चीज़ को शो करेगा? ये बेसिकली शो करेगा कि क्या स्टार की मोशन टुवर्ड्स है या स्टार की मोशन अवे है। अब रेड शिफ्ट कल मैं बता चुका हूँ, रेड वेवलेंथ ज़्यादा है, तो जब वेवलेंथ डिटेक्टेड लाइट की बढ़ रही है तो ये हमारे पास रेड शिफ्ट, और ये कब होगा? When star is moving away from earth. और अगर आपको कहा जाए कि रेड शिफ्ट के लिए फार्मूला लिखें कि हम किस तरह से बाय यूजिंग रेड शिफ्ट वेवलेंथ का रिलेशन लिख सकते हैं, तो कल मैंने आपको फार्मूलाज लिखवाए थे, आप उन्हीं फार्मूलाज को लिख सकते हैं। लेमडा डैश, अब ये कौन सा केस है? अवे का, तो हमारे पास यहाँ पर आएगा वी। अब वी को मैं रिप्रेजेंट कर रहा हूँ स्पीड ऑफ लाइट से, साथ यहाँ पर आ जाएगा speed of star U S, divide किससे होगा? सी से, और मल्टीप्लाई किससे होगा? लेमडा से। अब ये जो लेमडा है ये एक्चुअल लाइट है, और जो लेमडा डैश है ये ऑब्जर्व लाइट है जो लेबोरेटरी में ऑब्जर्व हुई, जो लाइन स्पेक्ट्रम में। सी स्पीड ऑफ लाइट है और यू एस ये स्टार की स्पीड है। अब मुझे बताएं क्या इस फार्मूला में यहाँ साइन नेगेटिव आएगा या पॉजिटिव आएगा? रेड शिफ्ट के लिए अगर वेवलेंथ का रिलेशन लिखें तो क्या यहाँ साइन पॉजिटिव आएगा या नेगेटिव आएगा? जी, पॉजिटिव साइन आएगा, क्योंकि जब हमारे पास मोशन अवे होती है तो अवे मोशन के लिए हमारे पास साइन यहाँ पर क्या आता है? पॉजिटिव आता है। और ये हमारा रिलेशन क्या शो करेगा? ये शो करेगा कि न्यूमरेटर अगर ग्रेटर है डिनोमिनेटर से तो लेमडा डैश ग्रेटर है लेमडा से। और ये बात मैंने यहाँ पर कही कि जो वेवलेंथ होती है रेड शिफ्ट में वो इंक्रीज कर रही होती है।
अब अगर ब्लू शिफ्ट की बात करें तो ब्लू की वेवलेंथ कम है, तो जब वेवलेंथ डिक्रीज करती है तब हमारा जो लाइन स्पेक्ट्रम है वो शिफ्ट होता है टुवर्ड्स ब्लू कलर, और ये शो करेगा कि star is moving towards earth. अब इसका अगर वेवलेंथ का रिलेशन लिखें तो अब आप डायरेक्ट लिख सकते हैं कि ऊपर अगर फार्मूला में पॉजिटिव साइन है तो यहाँ पर फार्मूला में साइन क्या होगा, नेगेटिव आएगा। बाकी सारा फार्मूला यही है। और यहाँ पर ये रिजल्ट हमारे पास क्या शो करेगा, ये रिजल्ट शो करेगा कि न्यूमरेटर अब छोटा है तो वेवलेंथ क्या कर रही है, वो डिक्रीज कर रही है। ताकि बुक में इससे रिलेटेड एक न्यूमेरिकल भी है, गैलेक्सी की मोशन टुवर्ड्स और अवे, तो वहाँ पर उस क्वेश्चन की स्टेटमेंट से हमें पता चल जाता है कि क्या वो गैलेक्सी मूव कर रही है टुवर्ड्स या अवे। मैं आपको वो बुक की जो स्टेटमेंट है वो बताता हूँ ताकि आपको आइडिया हो कि अगर वो क्वेश्चन एमसीक्यू में आता है तो आप बता सके। वो क्वेश्चन क्या है, the absorption spectrum of faint galaxy is measured and the wavelength of one of the lines identified as the calcium alpha line is found to be 478 nanometer. अब यहाँ वो कहता है कि जो एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रम उस गैलेक्सी का है जो ऑब्जर्व हुआ है वो 478 नैनोमीटर है। इसका मतलब ये क्या है, ये लैम्डा डैश है, ये अपेरेंट वेवलेंथ है। कहते हैं the same line has a wavelength of 397 nanometer. उसकी जो वेवलेंथ है जब लेबोरेटरी में मेजर की तो वो 397 नैनोमीटर है। तो ये कौन सी है, ये उसकी एक्चुअल वेवलेंथ है। तो एक्चुअल वेवलेंथ जो है वो 397 है और जो अपेरेंट वेवलेंथ है वो 478 है। तो क्या कहेंगे, क्या गैलेक्सी मूव कर रही है टुवर्ड्स या अवे? अगर अपेरेंट की ज्यादा है इसका मतलब galaxy is moving away from the earth. तो मीन्स हमें ये वैल्यूज बता देंगी क्या ये रेड शिफ्ट को शो कर रहा है, मोशन अवे को शो कर रहा है या मोशन टुवर्ड्स को शो कर रहा होगा। क्लियर है ये पॉइंट, स्पीड ऑफ स्टार। अब नेक्स्ट हम एप्लीकेशन की तरफ चलते हैं। जो नेक्स्ट हमारे पास एप्लीकेशन है वो है रेडार स्पीड ट्रैप। अब जो रेडार स्पीड ट्रैप है ये आप लोग देखते हैं, ये बेसिकली हमारे पास स्पीड मेजर करने के लिए यूज़ होता है। हाईवेज के ऊपर कार की स्पीड मेजर होती है, जो ट्रैफिक पुलिस वाले होते हैं या मोटरवे पुलिस वाले होते हैं उन्होंने स्पीड गन्स को इंस्टॉल किया होता है। और इसी तरह से आप लोग एक और चीज़ देखते हैं कि क्रिकेट के अंदर या बेसबॉल के अंदर जो बॉल की स्पीड मेजर होती है उस इंस्टेंट पे जब बॉलर के हाथ से बॉल निकलती है सेम टाइम पे हमें स्क्रीन पे नज़र आ जाती है कि बॉल की स्पीड क्या है। ये जो रेडार स्पीड ट्रैप है इसका मेजर मूविंग बॉडीज की स्पीड को मेजर करना होता है और ये किन्हें यूज़ कर रहा होता है, radar speed trap radio waves को यूज़ करेगा और रेडियो वेव्स की जो टाइप यहाँ पर यूज़ होती है वो माइक्रोवेव्स है। और सेम प्रिंसिपल ऊपर जो हम रेडार में डिस्कस कर चुके हैं यहाँ भी वही है। यानी अगर मैं आपसे पूछूं कि अगर एक ट्रैफिक पुलिस वाले ने एक डिस्टेंस के ऊपर स्पीड गन को इंस्टॉल किया हुआ है स्पीड मेजर करने के लिए, और सामने से एक कार मूव करके आ रही है टुवर्ड्स, तो सोर्स कौन है? क्या सोर्स वो कार है या सोर्स हमारे पास वो स्पीड गन है? किसको हम सोर्स बोलेंगे? बिल्कुल, जो कार है वो हमारे पास क्या होता है, वो सोर्स होता है, और जो हमारे पास स्पीड गन है वो बिहेव कर रहा होता है एज आ ऑब्जर्वर। होता क्या है, जब उस ट्रैफिक पुलिस वाले को डाउट होता है कि शायद गाड़ी ओवर स्पीडिंग कर रही है, तो वो माइक्रोवेव की एक पल्स को जनरेट करता है, और जो माइक्रोवेव की पल्स होती है वो उस गाड़ी से टकराती है, रिफ्लेक्ट होकर वापस आती है। अब अभी तक हमारे पास कोई केस नहीं है ऑब्जर्वेशन का, लेकिन जैसे ही हमारे पास माइक्रोवेव वहां से रिफ्लेक्ट होकर वापस आएगी तो अब कार क्या है, सोर्स, और जो स्पीड गन है वो क्या है, ऑब्जर्वर। तो जो वेव सेंड की उसकी फ्रीक्वेंसी एफ, जो रिसीव की उसकी फ्रीक्वेंसी एफ डैश। अब गाड़ी की स्पीड कैसे मेजर होगी, यहाँ कौन सा फार्मूला यूज होगा, यहाँ केस अप्लाई होगा source is moving towards observer. ये जितनी भी हाईवे के ऊपर या क्रिकेट के अंदर या बेसबॉल के अंदर हमारे पास स्पीड मेजर हो रही होती है, वहां पर ये केस होता है कि सोर्स मूव कर रहा होता है टुवर्ड्स ऑब्जर्वर। तो सोर्स अगर मूव करेगा टुवर्ड्स ऑब्जर्वर और मैंने कार की स्पीड को फाइंड करना है तो मेरा फार्मूला होगा F dash is equal to V over V minus U S into F. और यहाँ से हम क्रॉस मल्टीप्लाई करके इजीली यू एस की वैल्यू को फाइंड कर सकते हैं। अगर मैं इस फार्मूला को फर्दर सॉल्व करूं ताकि आपको आइडिया हो, अगर एमसीक्यू में आए तो क्या आंसर होगा। क्रॉस मल्टीप्लाई किया, यह आ गया V minus U S, F dash को राइट साइड पे लाकर डिवाइड कर दें, यह आ गया एफ ओवर एफ डैश। अब माइनस यू एस को ले जाएं राइट पर तो वो क्या हो जाएगा, पॉजिटिव, और इसको ले जाएं लेफ्ट पर, ये क्या हो जाएगा, नेगेटिव। तो U S is equal to V minus V F over F dash, और यहां से अगर आप वी को कॉमन ले लें तो formula one minus F over F dash. तो ये फार्मूला है कार की स्पीड को फाइंड करने का। तो अगर कोई न्यूमेरिकल आता है जहां पर आपने कार की स्पीड फाइंड करनी है तो इस फार्मूला को यूज करके आप कार की स्पीड फाइंड कर सकते हैं। और अगर आप यहाँ पर वेरिएबल्स की बात करें तो आपको सिर्फ दो वेरिएबल्स गिवन होंगे। आपको एग्जामिनर सिर्फ ये देगा कि जो माइक्रोवेव से फ्रीक्वेंसी सेंड हुई वो कितनी है और जो ऑब्जर्व हुई वो कितनी है। आपको वो वी की वैल्यू नहीं देगा। तो आप वी की जगह क्या पुट करेंगे, क्या वैल्यू पुट करेंगे वी की जगह, ताकि आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकें। एफ और एफ डैश तो गिवन है, V की जगह पर क्या वैल्यू सब्स्टिट्यूट करेंगे? जिनका आंसर स्पीड ऑफ लाइट है वो करेक्ट है, क्योंकि माइक्रोवेव जो हमारे पास हैं ये बेसिकली क्या हैं, ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स हैं। और अगर हमारे पास ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स हैं तो आपको याद रखना है ये जो v है ये बेसिकली स्पीड ऑफ लाइट है। तो यहाँ जो v की वैल्यू होगी वो three ten raise to power eight metre per second होगी, ये साउंड नहीं है। अगर तो साउंड होता फिर आप थ्री फोर्टी को यूज़ कर रहे होते। तो याद रखिएगा ये गलती नहीं करनी है। अगर माइक्रोवेव्स की बात हो रही है, रेडियो वेव्स की बात हो रही है, तो इस न्यूमेरिकल को सॉल्व करने के लिए आपने स्पीड ऑफ लाइट की वैल्यू पुट करनी है, तब जाकर आपका जो आंसर आएगा वो करेक्ट आएगा, अदरवाइज आपका जो आंसर होगा वो इनकरेक्ट होगा। तो ये हमारे पास एप्लीकेशन थी रेडार की। इसके अलावा बुक में बैट के बारे में लिखा हुआ है कि bat navigate food by echo location. तो इको लोकेशन, इको क्या होती है? इको होता है आवाज़ का टकरा कर वापस आना। तो जिस तरह से हम रेडार में, रेडार स्पीड ट्रैप में देख रहे हैं कि रेडियो वेव्स रिफ्लेक्ट होकर वापस आती हैं, बैट भी इसी प्रिंसिपल पे अपने खाने की तलाश करता है या अपने रास्ते को देखता है। तो बैट नेविगेट फूड या पाथ बाय इको लोकेशन। तो अगर ये कोई क्वेश्चन हमारे पास आता है तो आपने ये बात बतानी है कि हमारे पास नेविगेशन क्या होती है। एक पॉइंट मैं आपसे पूछना चाहूँगा, देखते हैं आपने बुक से पढ़ा है या नहीं पढ़ा। जब हमने ऑडिबल फ्रीक्वेंसी रेंज की बात की थी तो मैंने आपको कहा था कि कुछ जानवर ऐसा है जो अल्ट्रासोनिक और इंफ्रासोनिक दोनों को डिटेक्ट कर सकते हैं। बताएंगे कि हमारे पास वो कौन सा जानवर है जो इंफ्रासोनिक और अल्ट्रासोनिक दोनों को डिटेक्ट करता है, और वो कौन सा जानवर है जिसकी ओवरऑल जो ऑडिबल रेंज है वो सबसे ज़्यादा है। कि जो डॉग हमारे पास है ये वो जानवर है जो अल्ट्रा और इंफ्रा दोनों को डिटेक्ट करता है, क्योंकि डॉग की अगर आप बुक में वैल्यू देखें तो वो 15 हर्ट्ज से लेकर 50,000 हर्ट्ज तक है। तो जब 15 हर्ट्ज से लेकर 50,000 हर्ट्ज तक है तो अल्ट्रासोनिक हमारे पास 20 हर्ट्ज से कम ये करेगा, और सॉरी इंफ्रा 20 हर्ट्ज से कम ये करेगा, और अल्ट्रा 20 किलो हर्ट्ज से ज़्यादा वो भी करेगा। और जिसकी मैक्सिमम है हमारी बुक के अकॉर्डिंग वो कौन है? वो डॉल्फिन है। और डॉल्फिन की रेंज ज़्यादा है और कहाँ से कहाँ तक है? ये 150 से लेकर 150,000 हर्ट्ज तक है। और कैसे पता चलता है रेंज ज़्यादा है? मैक्सिमम और मिनिमम का डिफरेंस देख लें। तो जिसके मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू का डिफरेंस ज़्यादा होगा उसकी रेंज ज़्यादा होगी। जो बैट्स होती हैं वो अल्ट्रासोनिक को यूज़ करती हैं डिटेक्शन के लिए। ये ऊपर किसी ने पूछा है कि बैट किसको यूज़ करती हैं, तो वो अल्ट्रासोनिक को यूज़ कर रही होंगी डिटेक्शन के लिए। क्लियर? तो ये हमारे पास टॉपिक कंप्लीट होता है Doppler's Effect का, जिसमें हमने डॉपलर इफेक्ट के केसेस भी पढ़ लिए और डॉपलर इफेक्ट की जो एप्लीकेशंस हैं उनको भी डिस्कस कर लिया। अब डॉपलर इफेक्ट के क्वेश्चन से पहले मैं एक केस डिस्कस यहाँ पर करना चाहूँगा। हमने जब कल पढ़ा था तो हमने ये बात की थी कि ऑब्जर्वर मूव कर रहा है या सोर्स मूव कर रहा है। अगर दोनों मूव कर रहे हो When both observer and source are moving. अब दो तरीके होते हैं ऐसे क्वेश्चंस को सॉल्व करने के। एक तरीका तो ये होता है कि हम किसी एक को रेस्ट पे ले लें और रिलेटिव स्पीड फाइंड करके सॉल्व कर लें। तो जब एक को रेस्ट पे लेके रिलेटिव स्पीड के अकॉर्डिंग सॉल्व करेंगे तो जो कल हमने फार्मूलाज यूज़ किए जिनमें या तो you not आता है या यू एस आता है, हम उनको यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि उन फार्मूलाज का जो मतलब है वो यही है कि हम एक बॉडी को रेस्ट पे ले रहे हैं। मतलब अगर मैं फार्मूला लिखता हूँ F dash is equal to V plus minus U naught over V into F, तो इस फार्मूला का मतलब ये है कि हमारा जो यू एस है वो ज़ीरो है, सोर्स रेस्ट पर है, और तब हम ये रिलेशन को यूज़ कर रहे हैं, ऑब्जर्वर की मोशन टुवर्ड्स है या ऑब्जर्वर की मोशन अवे है। और दूसरा जो हमारा केस था कि जब सोर्स मूव करता है, formula V over V minus plus साथ आपके पास यू एस और ये आ जाएगा एफ, और ये तब हम यूज़ कर रहे होते हैं जब हम ऑब्जर्वर को रेस्ट पोजीशन पे ले रहे होते हैं। याद रखें इन फार्मूलाज के अंदर अगर हम दूसरी बॉडी को रेस्ट पे ले रहे हैं तो ये you not और ये यू एस ये आपके पास रिलेटिव वेलोसिटीज को शो करेंगे। रिलेटिव वेलोसिटी कि ऑब्जर्वर की velocity with respect to source या सोर्स की velocity with respect to observer. और रिलेटिव वेलोसिटी के बारे में पहले पहले ही बता चुका हूँ, मैं दोबारा बता दूँ कि रिलेटिव वेलोसिटी में दो केसेस हमारे पास आते हैं। या तो हमारे पास बॉडीज़ की जो डायरेक्शन होती है वो सेम होती है, या फिर बॉडीज़ की जो डायरेक्शन होती है वो ऑपोजिट हो सकती है। ऑपोजिट यूँ भी हो सकती है कि एक दूसरे की तरफ मूव कर रहे हों, और ऑपोजिट ये भी हो सकती है कि एक दूसरे से अवे मूव कर रहे हों। अगर मैं इसकी वेलोसिटी को वी ए और इसकी वेलोसिटी को वी बी कहता हूँ, और यहाँ पर भी इसकी वेलोसिटी को वी ए और इसकी वेलोसिटी को वी बी, तो यहाँ मुझे अगर रिलेटिव वेलोसिटी फाइंड करनी है तो मैं क्या करूँगा, मैं दोनों का डिफरेंस लूँगा और ग्रेटर में से स्मॉलर। ये मैग्नीट्यूड के साइन का मतलब क्या है कि डिफरेंस लेने के बाद वैल्यू पॉजिटिव आएगी। और अगर हमारे पास इनकी डायरेक्शन ऑपोजिट है तो तब रिलेटिव वेलोसिटी फाइंड करने के लिए इनका सम लिया जाता है। तो आपने जब भी ये ऊपर दिए हुए फार्मूलाज यूज़ करने हैं तो ये ख्याल करना है कि आप लोगों ने दूसरी बॉडी को अगर रेस्ट पे ले लिया तो आपने रिलेटिव वेलोसिटी फाइंड करनी है। तो अगर आप रिलेटिव वेलोसिटी नहीं यूज़ करोगे, सिंपल ऑब्जर्वर की या सोर्स की वैल्यू यूज़ कर लोगे, आपके जो न्यूमेरिकल्स होंगे वो गलत हो जाएंगे। ये पॉइंट आप लोगों ने याद रखना है।
कि जब दूसरी बॉडी को आपने अज्यूम कर लिया रेस्ट पर तो U naught relative velocity of observer with respect to source, और अगर आपने ऑब्जर्वर को रेस्ट पे ले लिया तो यू एस क्या है, relative velocity of source with respect to observer. आगे हम इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन भी करेंगे ताकि आपको आइडिया हो जाए कि आपने इस फार्मूला को कैसे यूज करना है। लेकिन अगर आप रिलेटिव वेलोसिटी को यूज नहीं करना चाह रहे तो फिर आपको ओवरऑल एक फार्मूला याद रखना है, और फार्मूला है F dash is equal to V plus minus U naught over V minus plus U S into F. और इसमें यह ख्याल रखें कि ऑब्जर्वर जब मूव करेगा तो प्लस you not, और सोर्स जब मूव करेगा टुवर्ड्स तो माइनस यू एस, और अवे जब मूव करेंगे तो हमारे पास ऊपर आएगा नेगेटिव साइन और नीचे अवे के लिए साइन क्या आ रहा होगा, नीचे अवे के लिए साइन आपके पास पॉजिटिव आ रहा होगा। ये ख्याल आपने रखना है। अब इसके टोटल चार केस बन जाते हैं जब दोनों मूव करेंगे। पहला केस ये बन जाता है कि ऑब्जर्वर, और इनके फार्मूलाज आप लोग मुझे बताएंगे, मैं केस लिखता जाऊंगा, आपने मुझे बताना है कि इनका फार्मूला क्या बनेगा। इनमें you not और यू एस दोनों हैं। पहला केस ये कि ऑब्जर्वर भी टुवर्ड्स राइट मूव कर रहा है और सोर्स भी टुवर्ड्स राइट मूव कर रहा है। अब बताएं कि हमारे पास एफ डैश का रिलेशन क्या होगा इन टर्म्स ऑफ एफ। दूसरा केस मेरे पास ये है कि ऑब्जर्वर तो टुवर्ड्स राइट मूव कर रहा है लेकिन सोर्स टुवर्ड्स लेफ्ट मूव कर रहा है। अब हमारे पास एफ डैश का फार्मूला क्या होगा, आप ए और बी लिखकर इनके आंसर दे सकते हैं। तीसरा केस, अब ऑब्जर्वर मूव कर रहा है टुवर्ड्स लेफ्ट लेकिन सोर्स मूव कर रहा है आपके पास टुवर्ड्स ऑब्जर्वर। अब हमारे पास एफ डैश का रिलेशन क्या आएगा इन टर्म्स ऑफ एफ। और लास्ट केस ये है कि अगर हमारे पास ऑब्जर्वर टुवर्ड्स लेफ्ट मूव कर रहा हो और सोर्स टुवर्ड्स राइट मूव कर रहा हो तो तब हमारे पास अपेरेंट फ्रीक्वेंसी का जो रिलेशन होगा वो क्या आएगा। ए, बी, सी और डी की फॉर्म में आप इनके आंसर्स को बताएंगे। और अब आपके फार्मूलाज के अंदर you not और यू एस दोनों आएंगे, मतलब आप रिलेटिव वेलोसिटी अब नहीं ले रहे, आप सिर्फ ऑब्जर्वर और सोर्स की वेलोसिटी के अकॉर्डिंग इनके रिजल्ट्स लेंगे। तो यहाँ पर आपके पास v, यहाँ पर आपके पास आएगा you not, यहाँ v, ये यू एस, यहाँ भी ऐसे ही v, U naught, v, U S, v, U naught, v, U S. तो मेन चीज़ तो सिर्फ साइंस है कि साइन आप लोगों ने ठीक बताने हैं, क्योंकि साइन अगर आप लोग ठीक बता देंगे आपका आंसर करेक्ट हो जाएगा।
ये पहले का आंसर मैं बता देता हूँ, पहले का आंसर क्या होगा। हम पहले ऑब्जर्वर को देखेंगे कि ऑब्जर्वर कहाँ मूव कर रहा है। ऑब्जर्वर इज मूविंग टूवर्ड्स। अगर हमारे पास ऑब्जर्वर मूव कर रहा है टूवर्ड्स तो साइन ऊपर क्या आएगा, पॉजिटिव। अब सोर्स को देखें, सोर्स कहाँ मूव कर रहा है, सोर्स इज मूविंग अवे। तो अगर सोर्स मूव कर रहा है अवे तो हमारे पास साइन क्या आएगा, नीचे भी पॉजिटिव आएगा। तो पहले का जो आंसर होगा ऊपर भी पॉजिटिव साइन, नीचे भी पॉजिटिव साइन। दूसरा केस, दूसरा केस हमारे पास क्या है, ऑब्जर्वर मूव कर रहा है टूवर्ड्स, और अगर सोर्स को देखें, सोर्स की मोशन भी टूवर्ड्स ऑब्जर्वर है, इसका मतलब ये हुआ कि source is also moving towards. तो ऑब्जर्वर मूव करे टूवर्ड्स पॉजिटिव साइन, लेकिन सोर्स अगर मूव करे टूवर्ड्स तो साइन क्या आता है, नेगेटिव आता है। थर्ड वन, थर्ड वन हमें नजर आ रहा है कि हमारा जो ऑब्जर्वर है वो मूव कहाँ कर रहा है, ऑब्जर्वर मूव कर रहा है अवे, लेकिन जो सोर्स की मोशन है वो मोशन क्या है, वो मोशन हमारे पास है टूवर्ड्स। तो ऑब्जर्वर अगर अवे मूव करेगा नेगेटिव, और सोर्स अगर टूवर्ड्स मूव करेगा तब भी नेगेटिव। और लास्ट केस अगर हम देखें, ऑब्जर्वर की मोशन क्या है, अवे, और अगर सोर्स की मोशन देखें तो सोर्स की मोशन भी क्या है, ऑब्जर्वर से अवे। तो ऑब्जर्वर जब अवे मूव करेगा नेगेटिव आएगा, और सोर्स जब अवे मूव करेगा तो साइन क्या आएगा, पॉजिटिव आएगा। तो ये इसके चार केसेस हैं जो आपके आंसर से आप उनको इनसे मैच कर सकते हैं। ये तमाम आंसर जो हैं आप कल वाले तरीके से भी बता सकते हैं। और कल वाला तरीका क्या था कि हमारे पास जो सोर्स है, बेसिकली साउंड की वेलोसिटी सोर्स के रिलेटिव है, और हमें पता है कि साउंड की जो वेलोसिटी होगी वो सोर्स से क्या होएगी, अवे। तो अगर तो हमारे पास ऑब्जर्वर की वेलोसिटी अलोंग होगी इसके तो पॉजिटिव ऑब्जर्वर की वेलोसिटी होगी, और अगर हमारे पास ऑब्जर्वर की वेलोसिटी इसके ऑपोजिट होगी तो इसका मतलब हमारे पास क्या है, साइन नेगेटिव है। इसके मुताबिक भी ये सारे रिलेशन बन सकते हैं। सेम गोज फॉर सोर्स। अगर सोर्स की वेलोसिटी और साउंड की वेलोसिटी सेम डायरेक्शन में, तो सोर्स की वेलोसिटी के साथ साइन क्या आएगा, पॉजिटिव। और अगर सोर्स मूव करेगा उसके ऑपोजिट, कि जिस तरफ साउंड ट्रेवल कर रहा है उसके ऑपोजिट जा रहा है, तो साथ साइन क्या आएगा, नेगेटिव। तब भी आप ये सारे फार्मूलाज जो हैं ये ड्राइव कर सकते हैं। अब इनकी प्रैक्टिस आपको होनी चाहिए कि आपके पास अगर ये क्वेश्चन आते हैं तो आप इन क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकें। अब हम क्वेश्चंस के सोल्यूशन की तरफ जाते हैं। फार्मूलाज हमने पढ़ लिए, सारे लिख लिए, अब इनके क्वेश्चंस को देखते हैं।
फर्स्ट क्वेश्चन मेरा कंडीशन ये है कि observer is moving relative to the source. ये पता चल गया कि ऑब्जर्वर मूव कर रहा है, and apparent frequency is 50% of the actual frequency. Find the velocity of observer in terms of velocity of sound. Observer is moving relative to source and apparent frequency is 50% of the actual frequency. What will be the velocity of observer in terms of velocity of sound? Mohammad Shehryar, ये किस केस के लिए बता रहे हैं, ओपन या क्लोज, ओपन पाइप या क्लोज पाइप? ये भी क्लियर करें ना, सिर्फ क्वेश्चन को लिख दिया आपने, किस केस के लिए वो आपने मेंशन नहीं किया। और दूसरा मेरा क्वेश्चन आपसे जो है वो ये है कि source is moving relative to the observer and apparent frequency is equal to 200% of the actual frequency. What will be the speed of source in terms of speed of sound? The open pipe के लिए और स्ट्रिंग के लिए यही आंसर होगा, n plus one. ये तो मैंने कल बताया था कि ओवरटोन जो होती है वो हार्मोनिक से एक ज़्यादा होगी। अगर फर्स्ट हमारे पास ओवरटोन है तो इसका मतलब वो कौन सा हार्मोनिक है, सेकंड है। ठीक है फार्मूला ये। और मैंने फार्मूला जो लिखवाया था वो लिखवाया था क्लोज पाइप का, क्योंकि ओपन पाइप का या स्ट्रिंग का इतना मसला नहीं होता, मसला ज़्यादा क्लोज पाइप का होता है। उसका फार्मूला टू एन प्लस वन मैंने बताया था। जी पहले का आंसर आप लोगों का आ गया कि you not जो है वो हाफ है, we by two है। दूसरे का आंसर क्या होगा?
जी पहले का आंसर बिल्कुल ठीक है, हाफ आएगा, क्योंकि जो 50% है, याद रखें जब परसेंटेज की वैल्यू 100 से कम होती है ना, इसका मतलब वैल्यू कम हो रही है, क्योंकि 50 डिवाइड बाय 100.5 और 0.51 से क्या है, लेसर, तो 0.5 अगर 1 से लेसर है इसका मतलब फ्रीक्वेंसी कम हो रही है, तो ये कौन सा केस होगा, ये अवे का केस होगा। माइनस वी बाई टू नहीं आएगा, ये गलत कर रहे हैं सॉल्व। पहले केस में 50% का मतलब है कि F dash is equal to point five of F, इसका मतलब अपेरेंट फ्रीक्वेंसी कम है रियल फ्रीक्वेंसी से। अगर अपेरेंट फ्रीक्वेंसी कम है इसका मतलब observer is moving away from the source. तो फार्मूला क्या बनेगा इसका, F dash is equal to V minus U naught over V into F. तो आपने डाटा से ये देखना है कि ये केस कौन सा, अब केस पता चल गया, आगे कुछ नहीं है। आगे सिंपल आपने एफ डैश की वैल्यू पुट करनी है पॉइंट फाइव, पॉइंट फाइव का मतलब क्या है, हाफ, तो एफ डैश की जगह आपने एफ बाई टू पुट कर दिया। आगे सॉल्व करेंगे आपको U naught in terms of V मिल जाएगा, एफ कैंसिल हो जाएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई करें तो v is equal to two V minus two U naught, और जब यहाँ पर आप साइड चेंज करेंगे तो two U naught is equal to two V minus V, तो two V minus V V, तो लास्ट टू डिवाइड हो गया तो we by two. तो ऑब्जर्वर की स्पीड, स्पीड ऑफ साउंड के अगर हाफ हो तो तब हमारे पास फ्रीक्वेंसी 50% हो जाती है। दूसरे केस में 200% है, तो 100% से लेसर हो इसका मतलब फ्रीक्वेंसी क्या है, कम हो रही है। अब इस 200% का मतलब क्या होगा, जब आप इसको 100 से डिवाइड करोगे इसका मतलब यह है कि आपकी फ्रीक्वेंसी डबल हो रही है। और फ्रीक्वेंसी कब ज़्यादा होती है, जब सोर्स मूव करेगा टुवर्ड्स ऑब्जर्वर। तो ये केस आपको पता चल गया कि टुवर्ड्स का, तो टुवर्ड्स का फार्मूला अप्लाई कर दें, v over v minus U S into F. तो एफ डैश अब कितना है, 2, तो एफ डैश की जगह आपने टू एफ पुट कर दिया। तो सेम बाकी मेथड वही है जो आपने सॉल्व किया, लेकिन आंसर देखते हैं अब डिफरेंट आएगा। क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो two V minus two S U S is equal to V. अब साइड चेंज होगी तो आपके पास आएगा two U S is equal to two V minus V, हमारे पास ये क्या आ गया, वी। तो यहाँ पर भी रिजल्ट आपके पास क्या आता है, वो we by two आता है।
तो देखें दोनों का आंसर we by two आया, लेकिन रीज़न क्या है कि आंसर सेम है, रिजल्ट डिफरेंट है। रीज़न ये है कि एक में v माइनस you not जो है वो कहाँ पर है, न्यूमरेटर में, और दूसरे केस में जो v माइनस यू एस है वो कहाँ पर है, डिनोमिनेटर में। लेकिन वैल्यू न्यूमरेटर से डिनोमिनेटर, डिनोमिनेटर में आने से क्या चेंज आया, एक में फ्रीक्वेंसी कम हो गई और एक में फ्रीक्वेंसी ज़्यादा हो गई। फर्स्ट क्वेश्चन में मैंने कुछ भी नहीं किया, सिंपल 50% को 100 से डिवाइड कर दिया। जब 50% को 100 से डिवाइड किया तो हमारे पास, अदनान आसिम जरा अपने क्वेश्चन को सोचें, क्वेश्चन थोड़ा सा सोच के किया करो, आपको खुद उसका आंसर पता चल जाएगा। अच्छा नफीसा, फ्रीक्वेंसी 50% का मतलब क्या है? एक चीज़ 50% हो गई मतलब आधी हो गई, तो आधी होने का मतलब फ्रीक्वेंसी कम हो रही है। तो फ्रीक्वेंसी अगर कम होगी तो ये केस कौन सा है, ऑब्जर्वर इज मूविंग अवे। आगे ऑब्जर्वर अवे का फार्मूला अप्लाई किया, वैल्यू आ गई। तो इसको यूं याद रखें कि जब हमारी फ्रीक्वेंसी 100% से कम हो या 1 से लेसर हो, इसका मतलब फ्रीक्वेंसी कम हो रही है। और जब हमारी फ्रीक्वेंसी 100% से ग्रेटर हो, यानी हमारी वैल्यू 1 से ग्रेटर है, इसका मतलब हमारी फ्रीक्वेंसी ज़्यादा हो रही है। और अदनान आसिम 100% को 100 से डिवाइड कर दें, 1, फ्रीक्वेंसी सेम। अगर फ्रीक्वेंसी सेम, इसका मतलब ऑब्जर्वर मूव भी नहीं कर रहा, सोर्स मूव भी नहीं कर रहा, रिलेटिव वेलोसिटी 0 है। तो 100% तो Doppler's Effect है ही नहीं। डॉपलर इफेक्ट में तो या फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी या कम होगी, 100% पे तो फ्रीक्वेंसी सेम आ जाएगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ये हर दफ़ा मैं क्वेश्चन पूछता हूँ स्टूडेंट से, क्योंकि इससे हमें प्रैक्टिस हो जाती है ओवरऑल केसेस के। एक प्लेटफॉर्म पे एक आदमी खड़ा ट्रेन का वेट कर रहा, एक पैसेंजर है। जब ट्रेन उस आदमी से डिस्टेंस डी पर थी तो उसके, उसके हॉर्न की आवाज़ सुनाई दी। लेट से इस फ्रीक्वेंसी को मैं बोल देता हूं एफ ए, और ट्रेन जो मूव कर रही है उसकी स्पीड हमारे पास कितनी है, दैट इज 72 किलोमीटर पर आवर। ट्रेन उस जगह नहीं रुकती उस प्लेटफॉर्म पे, और ट्रेन पास कर जाती है उस पैसेंजर के करीब से।
अब ट्रेन जब पास से गुजर जाती है तो दोबारा एग्जैक्टली उतने डिस्टेंस के बाद जहां पहले उसने हॉर्न बजाया था वो दोबारा ट्रेन हॉर्न बजाती है, लेकिन अब जो वो पैसेंजर सुनता है अब उसकी फ्रीक्वेंसी एफ बी है। अगर ट्रेन नहीं रुकी, इसका मतलब ट्रेन की स्पीड पहले भी 72 किलोमीटर पर आवर थी, अब भी 72 किलोमीटर पर आवर। आपने करना क्या है, आपने एफ ए और एफ बी की रेशो को कैलकुलेट करना है। और यहाँ पर अगर स्पीड ऑफ साउंड नहीं गिवन तो आप कितनी यूज़ करोगे, आप स्पीड ऑफ साउंड को यूज़ करोगे 340 मीटर पर सेकेंड। क्या इसका आंसर आएगा कि ट्रेन 72 किलोमीटर पर आवर से मूव कर रही है, प्लेटफॉर्म से डिस्टेंस डी पर जब थी उसने हॉर्न बजाया, उसकी फ्रीक्वेंसी को एक पैसेंजर ने सुना और एस्टिमेट किया एफ ए। ट्रेन प्लेटफॉर्म के पास से गुजर गई। अब दोबारा उसने हॉर्न बजाया सेम डिस्टेंस पे जाकर, अब जो फ्रीक्वेंसी उसको ऑब्जर्व हुई वो एफ बी है। बताएं एफ ए और एफ बी की रेशो क्या है? और ट्रेन की स्पीड 72 किलोमीटर पर आवर और साउंड की जो स्पीड आप यूज़ करेंगे वो 340 मीटर पर सेकंड यूज़ करेंगे। अदनान वैल्यू बतानी है क्या आएगी, रेशो थ्री रेशो टू, इस तरह से आंसर बताएं क्या आएगा। सबसे पहला काम तो ये करना है कि 72 किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट कर लें। तो सोर्स यहाँ पर कौन है, ट्रेन, ऑब्जर्वर वो पैसेंजर है। पहले जो सोर्स है वो मूव कर रहा है टुवर्ड्स ए ऑब्जर्वर, तो पहले टुवर्ड्स वाला केस अप्लाई हुआ और उसके बाद वो मूव कर रहा है अवे, उसके बाद अवे वाला केस अप्लाई होगा। तो एफ ए में टुवर्ड्स वाला केस, एफ बी में अवे वाला केस। और जो ट्रेन की स्पीड है ऑब्वियसली ऑब्जर्वर रेस्ट पर है, तो स्पीड हमारे पास सिंपल 72 माइनस ज़ीरो या 72 प्लस ज़ीरो वो 72 ही रहेगी। इसको 1000 से मल्टीप्लाई करेंगे और 3600 से डिवाइड करेंगे, तो 36 इंटू टू सेवेंटी टू, तो स्पीड ट्रेन की आ गई 20 मीटर पर सेकेंड। अब हमें रेशो रिक्वायर्ड है, तो आपने करना कि आपने दोनों केसेस के फार्मूलाज को सिंपली डिवाइड कर देना। तो पहला एफ ए का जो केस है वो हमारे पास है टुवर्ड्स का, तो एफ ए अगर टुवर्ड्स का केस तो टुवर्ड्स का फार्मूला होता है V over V minus U S into F. और फिर अवे वाला केस, वहां पर क्या होगा, V over V plus U S into F.
तो v cancel out हो जाएगा, f cancel out होगा, v plus U S numerator में चला जाएगा और v minus U S denominator में चला जाएगा। तो v की वैल्यू पुट कर दें, v हमारे पास क्या है 340 और यू एस की वैल्यू क्या है 20, और नीचे भी इसी तरह से 340 माइनस 20। अब 340 प्लस 20 360 है और 340 माइनस 20 320 है, जीरो कैंसिल। अब 36 ओवर 32 है, 4 इंटू 9 36 एंड 4 इंटू 8 32, तो 9 रेशो 8 हमारा आंसर होगा। अगर इसी क्वेश्चन में मैं आपसे फ्रीक्वेंसी के रेशो ना पूछता, मैं आपसे वेवलेंथ की रेशो पूछता, तब आंसर क्या आएगा? अगर फ्रीक्वेंसी की रेशो की जगह वेवलेंथ की रेशो हमें कहा जाए कि वेवलेंथ की रेशो कैलकुलेट करें, तब आंसर क्या होगा? जी, तब आंसर हमारा जो आएगा वो इसके रिवर्स आ जाएगा, तब हमारा आंसर एट रेशो नाइन आएगा, क्योंकि सोर्स के मूव करने से वेवलेंथ में चेंज आता है। अगर सोर्स की जगह ऑब्जर्वर मूव करता तब वन रेशो वन था, अब सिंपली आप फ्रीक्वेंसी के रेसिप्रोकल ले लोगे तो आपका आंसर क्या आएगा यहाँ पर? आपका आंसर एट रेशो नाइन आएगा, और रीजन वेवलेंथ का फ्रीक्वेंसी के साथ रिलेशन इनवर्स है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। अब जो क्वेश्चन है ये आपकी बुक से ही है, और यहाँ पर आप लोग देखेंगे कि हमारे पास दोनों बॉडीज मूव कर रही हैं, ऑब्जर्वर भी और सोर्स भी। क्वेश्चन है कि two car P and Q, कोई भी नाम इनको दिया जा सकता है, are moving along same direction, दोनों कार सेम डायरेक्शन में मूव कर रही हैं। कार पी चेज कर रही है कार क्यू को। जो कार पी है उसकी स्पीड हमारे पास है 20 मीटर पर सेकंड और कार क्यू की स्पीड है 12 मीटर पर सेकंड। जुनैरा सलीम, डिस्टेंस तो चेंज हो रहा है, डिस्टेंस चेंज हो रहा है कैसे? ऑब्जर्वर से वो बॉडी अवे जा रही है, लेकिन इक्वल डिस्टेंस पे जाकर उसने उस हॉर्न को बजाया। देखिए मोशन क्या है? अवे, और पहले केस में मोशन क्या थी? टुवर्ड्स। वो बॉडी रेस्ट पे जाके हॉर्न नहीं बजा रही, ड्यूरिंग मोशन उसको बजा रही है, इस वजह से फ्रीक्वेंसी में चेंज आएगा। अगर वो डिस्टेंस डी पे जाके रुक जाती फिर हॉर्न को बजाती, तब हमारे पास क्या कहेंगे, फ्रीक्वेंसी हमारे पास सेम है, लेकिन मोशन की वजह से यहाँ चेंज आएगा। ये उसी तरह से है कि आपके पास अगर प्रैक्टिकली इसको करना चाहें कि एक गाड़ी में कोई बंदा मूव करे आपकी तरफ, पहले वो हॉर्न बजाता हुआ आपकी तरफ आ रहा है, फिर दोबारा हॉर्न बजाता हुआ गुजर जाता है, तो आपकी तरफ आते हुए और आपसे अवे जाते हुए दोनों केसेस में रिलेटिव मोशन एग्जिस्ट कर रही है। क्योंकि पहले केस में वो आपसे टुवर्ड्स आकर हॉर्न बजाता है, फिर अवे जाकर, तो पहले आपको आवाज़ ऊंची सुनाई देगी और जब अवे चला जाएगा तो आवाज़ कम होती जाएगी।
अनीस, ऐसा कोई केस नहीं है जहां रिलेटिव मोशन हो और डॉपलर शिफ्ट ना हो। जहां भी रिलेटिव मोशन होगी वहां डॉपलर शिफ्ट जरूर होगा। अब क्वेश्चन सेकंड सुने कि सेकंड क्वेश्चन हमारे पास क्या है कि P और Q दो गाड़ियां मूव कर रही हैं सेम डायरेक्शन में, P की स्पीड 20 मीटर पर सेकंड है और Q की 12 मीटर पर सेकंड है। जो P का ड्राइवर है वो हॉर्न बजाता है जिसको Q का ड्राइवर सुनता है। अब हमें यह कहा गया कि Q के ड्राइवर ने जो आवाज़ सुनी उसकी फ्रीक्वेंसी उसने एस्टिमेट की 800 हर्ट्ज। तो ये बताएं जो P का खुद ड्राइवर होगा वो जो फ्रीक्वेंसी ऑब्जर्व करेगा वो कितनी होगी। और यहां पर भी अगर स्पीड ऑफ साउंड की वैल्यू गिवन नहीं है तो आपने क्या 340 मीटर पर सेकंड। क्वेश्चन क्या है कि P और Q दो कार्स मूव कर रही हैं, स्पीड मैंने बता दी 20 मीटर पर सेकंड और 12 मीटर पर सेकंड। P का ड्राइवर हॉर्न बजाता है, Q का ड्राइवर सुनता है और Q का ड्राइवर एस्टिमेट करता है उसको 800 हर्ट्ज। तो P का जो खुद ड्राइवर होगा उसको क्या आवाज़ सुनाई देगी। अब इस केस में आप देख रहे हैं कि दोनों बॉडीज मूव कर रही हैं, जो हॉर्न बजा रहा है वो भी और जो हॉर्न को सुन रहा है वो भी। माहम सरफराज, ये आपकी मर्जी है, आपने आपने रिलेटिव स्पीड से सॉल्व करना है या जो मैंने लास्ट में केस बताया कि ऑब्जर्वर और सोर्स दोनों की वेलोसिटी पुट करके, ये आपकी अपनी मर्जी है। मेन चीज़ आपने क्वेश्चन को सॉल्व करना है, फार्मूलाज मैंने आपको सारे बता दिए हैं, अब किससे सॉल्व करना है ये अब आपके ऊपर है। जो आपको ईजी लगता है उसको यूज़ करें और सॉल्व करें, फिर मैं बता दूंगा कि मुझे क्या आसान लगता है कि किससे इसको सॉल्व किया जाए। अब कौन ऑब्जर्वर है और कौन सोर्स है, सबसे पहले तो हमने ये डिसाइड करना है। देखिए, P का ड्राइवर अगर हॉर्न बजा रहा है और Q का ड्राइवर उसको सुन रहा है तो हमारे पास P जो है वो सोर्स है और Q जो है वो ऑब्जर्वर है। नेक्स्ट काम ये देखें कि किसकी स्पीड ज़्यादा है और किसकी कम है। जो P की स्पीड है वो 20 मीटर पर सेकंड है और Q की स्पीड 12 मीटर पर सेकंड है। P की स्पीड ज़्यादा है और Q की स्पीड कम है, इससे ये पता चल गया कि source is moving towards observer, source is moving towards observer. अब सोर्स अगर मूव कर रहा है टुवर्ड्स ऑब्जर्वर तो सबसे जो सिंपल फार्मूला हमारे माइंड में आता है वो ये आता है V over V minus U S into F. अब हम कंफ्यूज यहाँ पर होते हैं कि क्या यू एस हमने वी पी के इक्वल पुट करना है, क्या हमने यू एस इन दोनों के सम के इक्वल पुट करना है, या हमने यू एस इनके डिफरेंस के इक्वल पुट करना है। तो मैंने आपको रिलेटिव वेलोसिटी के केस बताए थे। अब यहाँ पर देखें तो वी पी और वी क्यू इन दोनों की जो डायरेक्शन हमारे पास है वो क्या है, वो सेम है। अगर डायरेक्शन सेम हो तो यूएस जो रिलेटिव वेलोसिटी को रिप्रेजेंट करेगा उसको कैसे फाइंड करेंगे, इन दोनों के डिफरेंस से, वीपी और वीक्यू का डिफरेंस। और अगर इनकी डायरेक्शन ऑपोजिट होती तो फिर हम क्या लेते, फिर हम सम लेते। तो वीपी माइनस वीक्यू यह आ गया 20 माइनस 12, यह आ गया 8 मीटर पर सेकेंड। ये हमारे पास सोर्स की वेलोसिटी आ गई। अब मैंने क्वेश्चन को सॉल्व करते हुए अगर रिलेटिव वेलोसिटी फाइंड की है तो मेरे पास फार्मूला में ऑब्जर्वर की वेलोसिटी नहीं आएगी, मैं ऑब्जर्वर को एक तरह से रिलेटिव रेस्ट पे लूंगा। अब आगे चलना है। अब एफ डैश और एफ हमने फाइंड किसे करना है, हमने फाइंड करना है बेसिकली एफ को, क्योंकि जिसने हॉर्न को बजाया था जो वो खुद फ्रीक्वेंसी सुनेगा वो एक्चुअल फ्रीक्वेंसी होगी, और जो क्यू के ड्राइवर ने सुनी वो फ्रीक्वेंसी क्या है, उसने वो अपेरेंट फ्रीक्वेंसी सुनी है। इसका मतलब हमें जो 800 हर्ट्ज गिवन है वो एफ डैश गिवन है, और हमने फाइंड किसे करना है, हमने फाइंड करना है एफ की वैल्यू को। तो ये तमाम चीज़ें वो हैं जो आपको पता होनी चाहिए कि हमें जो क्वेश्चन गिवन है उसमें क्या फाइंड करेंगे। तो हम फाइंड किसे करेंगे, एफ को। तो अगर एफ को कैलकुलेट करना है हमने, तो एफ को कैलकुलेट करने के लिए क्रॉस मल्टीप्लाई कर दें तो फार्मूला बन जाएगा V minus U S over V into F dash. अब वैल्यूज पुट करनी है, वी 340 है, जो यू एस सोर्स की वेलोसिटी वो कितनी है 8 डिवाइड बाय 340, और हमारे पास एफ डैश वो कितना है, एफ डैश इज 800। अब आगे 340 में से 8 सब्ट्रैक्ट करें, यह आ गया डबल थ्री टू, नीचे हमारे पास क्या है 340, इसका जीरो बेशक कैंसिल कर दें, 3480। अब ये वो वेरिएबल्स आ गए हैं जिनको आपने यहाँ पर सॉल्व करना है। अब 2 के टेबल से करें वो आपकी अपनी मर्जी है, जैसे आपको ये इजी लगता है। मेन चीज़ ये है कि आपने अप्रॉक्सीमेशन को यूज़ करके इसको सॉल्व करना है। अब मुझे यहाँ पर क्या आसान लगता है कि मैं इसको कैसे सॉल्व करूं। देखिए हमारे पास अगर 2 से मैं इसको सॉल्व करता हूं तो मेरे पास ये आ जाएगा 17 और मेरे पास यहां पर आ जाएगा डबल थ्री टू है तो वन डबल सिक्स, ठीक हो गया। अब अप्रॉक्सीमेशन अगर 17 है और ये 80 है, अब सोचें कि 17 टू 34 है, 34 प्लस 34 68 है और 68 प्लस 17 85। तो अप्रॉक्सीमेशन का फ़ायदा क्या है कि आप इसको तकरीबन कह दें कि अगर ये 85 है तो 17 इंटू फाइव एटी फाइव, लेकिन हमारा एक्चुअल आंसर जो होगा वो क्या होगा, वो 85 से लेसर होगा। अब जल्दी सॉल्व करने के लिए 166 को 5 से मल्टीप्लाई कर दें तो 6 इंटू फाइव थर्टी, सिक्स और इंटू फाइव थर्टी, ऐड करें थ्री, थर्टी थ्री, फाइव इंटू वन फाइव, आपका आंसर क्या आ गया 830। अब 830 हर्ट्ज के जो सबसे करीब होगा और एक्चुअल आंसर क्या 830 होगा, 830 से लेसर होगा, तो एक्चुअल आंसर 830 हर्ट्ज से लेसर होगा। तो जो भी 830 हर्ट्ज से लेसर आंसर होगा इसके करीब करीब, वो आपका आंसर क्या होगा, करेक्ट होगा। तो बजाय इसके कि आप लोग एग्जैक्ट वैल्यू की तरफ चलना शुरू कर दें कि मल्टीप्लाई करते रहें, सॉल्व करते जाएं, सोचें करीब वैल्यू क्या आती है और उसे सॉल्व कर दें, आपका आंसर करेक्ट होगा। अब दूसरा जो मेथड है उससे भी आप सॉल्व कर सकते हैं। अब दूसरा मेथड कौन सा केस बनेगा, ये ये केस बनेगा कि सोर्स मूव कर रहा है टुवर्ड्स, ऑब्जर्वर मूव कर रहा है अवे, तो ऊपर बनेगा v माइनस you not, नीचे बनेगा v माइनस यू एस, सॉल्व करेंगे तब भी आपके पास आंसर आ जाएगा। लेकिन ये फार्मूला जो है ये ज़्यादा इजी है, इसमें आपको एक जगह कैलकुलेशन करनी पड़ेगी, दो जगह कैलकुलेशन नहीं करनी पड़ेगी। तो दोनों की प्रैक्टिस कर लें, फिर जैसे आपको दोनों में से आसान लगता है आप उसे उसको सॉल्व करके आंसर निकाल सकते हैं। तो ये आप पे डिपेंड करता है, लेकिन मेन चीज़ दोनों मूव करें तब भी क्वेश्चन सॉल्व हो सकते हैं। 800 से कम आएगा, खुद सोचें ज़रा, क्या 800 से कम आना चाहिए, 800 से ज़्यादा आना चाहिए? आंसर 800 से कम आएगा, यानी जो अब उसने 820 हर्ट्ज उसने जो सुना है, 800 हर्ट्ज सुना है, उससे कम आंसर आएगा। अब गलती कहाँ पर है? गलती है कि हम अप्रॉक्सीमेशन ज़्यादा कर चुके हैं, कैलकुलेशन में मिस्टेक नहीं है, हमने जो अप्रॉक्सीमेशन है वो ज़्यादा की है। ये जो हमने 5 ले लिया है ना, इसको 17 और 5, ये 17 और 5 लेने से हमारे पास जो आंसर आया है वो बहुत बड़ा आ गया। ये लिखना गलत नहीं है कि आंसर 830 हर्ट्ज से कम है, लेकिन कितना कम है ये तो हमें पता होगा सॉल्व करने से, कि सॉल्व करने से पता चलेगा कितना कम है। चलें, इसका मतलब ये हुआ कि हमारे पास ऑप्शंस अगर होती फिर तो हम उसको आइडेंटिफाई कर लेते। आंसर 800 वो तो कंफर्म है, क्यों? क्योंकि जब मूव करेगा टुवर्ड्स, अगर इसने सुना है 800 हर्ट्ज को, तो इसकी जो फ्रीक्वेंसी हमारे पास होगी, जो रियल फ्रीक्वेंसी होगी, वो 800 से कम होगी, तभी तो ये फ्रीक्वेंसी को ज़्यादा सुनेगा, क्योंकि अगर फ्रीक्वेंसी को वो ज़्यादा सुनेगा तो 800 से ज़्यादा सुनेगा ना, 820, 830 तो नहीं हो सकता। अब अप्रॉक्सीमेशन को हमने ख़त्म करना है, क्योंकि अप्रॉक्सीमेशन ने हमारे आंसर के अंदर वेरिएशन को लेकर आया ज़्यादा।
अब अप्रॉक्सीमेशन का मतलब हमारे पास यहाँ पर एग्जैक्ट वैल्यू चाहिए, क्योंकि जब तक ऑप्शंस ना हो हम एग्जैक्ट वैल्यू को डाउट में रखते हैं। अब एग्जैक्ट वैल्यू के लिए फिर हमें क्या करना पड़ेगा, इसको हमने कहा था 17, इसको हमने कहा था डबल थ्री टू। अब ज़्यादा अप्रॉक्सीमेशन नहीं करते, इसको हम 17 की जगह 16 ले लेते हैं, क्योंकि ज़्यादा अप्रॉक्सीमेशन से गलती आई। अब इसको अगर 16 हम लेते हैं तो 2 इंटू एट और यहाँ के पास आएगा, अभी भी हमारे पास फिर भी गलती आएगी। इसका थोड़ी सी भी अप्रॉक्सीमेशन कर रहे हैं तो उससे भी हमारा आंसर फिर दोबारा वही आ रहा है, 332 इंटू फोर्टी, फिर 5 ही आ रहा है, वन डबल सिक्स ही है, वो ठीक है। मैं सिर्फ ये देख रहा हूँ कि अप्रॉक्सीमेशन हम कितनी करें। 340 माइनस एट हमने कर दिया तो ये हमारे पास आ गया डबल थ्री टू, और नीचे हमारे पास है 34 और ये हमारे पास है 80। क्योंकि जितनी हम अप्रॉक्सीमेशन कर रहे हैं ज़्यादा, थोड़ी बहुत भी चेंज कर रहे हैं, उससे भी जो हमारा आंसर है वो गलत हो रहा है। फिर बेस्ट ये है कि आप 34 और डबल थ्री टू इनको सॉल्व करें, मतलब बजाय इसके कि हम लोग उस पर जाएं, हम बेहतर है कि हम इनको सॉल्व करके इसका आंसर लेकर आएँ। तो उसके लिए हमारे पास जो 34 उसको अगर हम सॉल्व करते हैं कि 34 इंटू टेन वो तो हमारे पास हो जाएगा 340, और अगर हम इसको 9 करते हैं, बेहतर वही जो आपने ओन ने भी कहा 9.5, 80 से कट ना करें, 80 से कट करेंगे फिर गलती आएगी। बेहतर अब यहाँ पर यह है कि अगर एग्जैक्ट वैल्यू चाहिए तो डबल थ्री टू को 34 से सॉल्व करें। अब 34 अगर हम मल्टीप्लाई करते हैं 9 तो ये हमारे पास आएगा 306, ये हमारे पास आ जाएगा 26। अब पॉइंट लें 0, 260। अब हम 34 को देखेंगे 260 हमारे पास किस वैल्यू पे आता है। अगर हमारे पास ऑप्शन से पता चल जाएगा, लेकिन हमने कैलकुलेशन की प्रैक्टिस भी तो करनी है, तो बेहतर है कैलकुलेशन की प्रैक्टिस करें, वो ज़्यादा बेहतर है। कैलकुलेटर को यूज़ नहीं करना। अब 340 का हमारा हाफ जो होता है 170 है, इसका मतलब अगर मैं 34 को मल्टीप्लाई करूंगा 5 से तो मेरे पास 170 आएगा। अब 170 से प्लस 34 करेंगे हमारे पास आएगा 204, और 204 में अगर हम ऐड करते हैं इसका मतलब सेवन, नाइन पॉइंट सेवन, थर्टी फोर को 7 से मल्टीप्लाई करें, थर्टी फोर इंटू सेवन ये हमारे पास आएगा seven into four twenty eight, seven into three twenty one, twenty one plus two ये टू थर्टी एट, तो हमने किया ये 238। इसका मतलब करीब करीब अगर वैल्यू तक पहुंचना है तो हमारे पास यहाँ पर आना चाहिए 9.7, तो ये आ गया 9.7, और अब इसको मल्टीप्लाई कर दें किससे, 80 से।
अब 80 से करेंगे तो ये अब आसान है, ये पॉइंट जो हमारे पास है ये सॉल्व हो जाएगा, तो ये आपके पास आ जाएगा 97 इंटू एट। अब देखते हैं हमारा आंसर कितना क्लोज आता है। Seven into eight fifty six, eight into nine seventy two और seventy two plus five seven seventy six, तो ये सेवन सेवेंटी सिक्स हर्ट्ज, ये एग्जैक्ट वैल्यू तक हम पहुंच गए। तो ऑप्शंस नहीं थी, इस वजह से मैंने इसको सॉल्व किया, अदरवाइज ऑप्शन होती तो हम डायरेक्ट देख लेते कि जो हमारा आंसर कम है, लेकिन अगर ऑप्शन क्लोज क्लोज हो तो फिर हमें एग्जैक्ट आंसर चाहिए। ठीक हो गया, नाइन से नहीं करेंगे ना, सेवन ट्वेंटी और सेवन सेवेंटी सिक्स में बहुत फर्क है। अगर आपके पास ऑप्शन बहुत क्लोज हैं तो ऑप्शन क्लोज के लिए फिर हमें सॉल्व उसको करना पड़ेगा, तो सॉल्व करना पड़ेगा, तो इस वजह से मैंने इसको इस लिमिट तक सॉल्व किया और टाइम लगाया। तो seven seventy six hertz exact calculator से आएगा, लेकिन हम कैलकुलेटर के बगैर इसको सॉल्व करना आना चाहिए, तो फिर हमारा आंसर क्या आ रहा है, सेवन सेवेंटी सिक्स हर्ट्ज आ रहा है। चलें, ये हो गया क्वेश्चन, ठीक है, जिसमें हमने एग्जैक्ट वैल्यू को फाइंड कर लिया। अब एक क्वेश्चन करेंगे हम स्टेशनरी वेव से रिलेटेड और फिर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम और बीट्स का टॉपिक। अब ये क्वेश्चन भी आपकी बुक से है, थोड़ा सा मैं डाटा चेंज करूंगा इसमें। अब क्वेश्चन मेरे पास ये है कि एक चर्च पाइप है, चर्च ऑर्गन पाइप, और उसका वन एंड ओपन है। चर्च ऑर्गन पाइप है और ऑर्गन पाइप इस तरह से है कि उसमें मल्टीपल पाइप्स अटैच हैं, पाइप्स, ठीक है, और तमाम जो पाइप्स हैं उनका एक एंड ओपन है और एक एंड क्लोज है। जो मिनिमम लेंथ हमारे पास इन पाइप में से है वो हमारे पास है ट्वेंटी मिलीमीटर, और जो मैक्सिमम लेंथ इन पाइप में से है वो हमारे पास है फाइव मीटर। साउंड की जो वेलोसिटी है वो है थ्री फोर्टी हर्ट्ज। आपने क्या चीज़ कैलकुलेट करनी है? आपने कैलकुलेट करनी है range, range of fundamental frequency. एक चर्च ऑर्गन पाइप्स हैं जिनके वन एंड ओपन है, उनमें से जो मिनिमम लेंथ वाला पाइप है वो ट्वेंटी मिलीमीटर का है और मैक्सिमम लेंथ वाला पाइप वो फाइव मीटर का है। साउंड की स्पीड मैंने बता दी थ्री फोर्टी मीटर पर सेकंड यूज करें, तो बताएं कि रेंज फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी की क्या होगी। और मैं रेंज के बारे में ऊपर बता चुका हूँ। रेंज का मतलब होगा कि आपके पास मिनिमम टू मैक्सिमम वैल्यू क्या आएगी।
ये मतलब होगा रेंज फाइंड करने का। देखिए, पहली बात तो ये हो गई कि फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी का फार्मूला क्या यूज होगा, वो होगा वी ओवर फोर एल, क्योंकि एक पाइप एंड ओपन है और एक क्लोज है। नेक्स्ट बात ये पता चली कि फ्रीक्वेंसी का लेंथ के साथ रिलेशन क्या है, इनवर्स। इसका मतलब जब फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी हम मिनिमम कैलकुलेट करेंगे तो हमें जो लेंथ यूज़ करनी पड़ेगी वो मैक्सिमम यूज़ करनी पड़ेगी, और जब हम फ्रीक्वेंसी की वैल्यू मैक्सिमम यूज़ करेंगे तो हमें जो लेंथ यूज़ करनी है वो क्या यूज़ करनी है, मिनिमम। पहली चीज़ तो ये है क्योंकि लेंथ के साथ रिलेशन इनवर्स है। अब नेक्स्ट सिर्फ फार्मूलाज में वैल्यू पुट करनी है और फिर उनको सॉल्व करना है। पहले केस में जो लेंथ हमारे पास मैक्सिमम वो कितनी है, 5 मीटर, यहाँ 5 यूज़ करेंगे। और इस केस के अंदर जहाँ मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी को कैलकुलेट करना है वहाँ पर जो लेंथ है वो हमारे पास गिवन है मिलीमीटर में, तो 4 मल्टीप्लाई 20 से होगा और ये पूरी वैल्यू डिवाइड किससे होगी, 1000 से, क्योंकि हमारे पास एक मीटर में 1000 मिलीमीटर होते हैं। अब सॉल्व करें, ये 340 नीचे 5 इंटू फोर ट्वेंटी, तो ये तो सिंपल आपके पास आ गया 17 हर्ट्ज। अब दूसरी वैल्यू को सॉल्व करना है तो वहां पर सोचें कि किस तरह से ये इजी सॉल्व हो सकता है। तो हमारे पास ये ज़ीरो इससे कैंसिल हो जाएगा, उसके बाद four into eight, four into two eight, ऊपर थर्टी फोर है। अब यहाँ मैं इसको सॉल्व करता हूँ तो ये आ गया 17, तो 17 ओवर 4 और ये 1000 जाकर मल्टीप्लाई हो जाएगा, ये इसकी वैल्यू आ गई। अब 17 को 4 से डिवाइड करना मुश्किल नहीं है, आपके पास 4 इंटू फोर, या आपके पास 16, रिमाइंडर क्या 1.0, 4 इंटू टू एट, तो आपके पास आ जाएगा 4.25। तो एग्जैक्ट आंसर आपके पास सॉल्व होके आ गया 4.25 टेन रेज टू पावर 3 हर्ट्स। तो आंसर किस तरह से लिखा होगा, आंसर लिखा होगा रेंज की फॉर्म में, और रेंज को क्या लिखेंगे हम, हम लिखेंगे कि 17 हर्ट्ज से लेकर 4.25 टेन रेज टू पावर 3 हर्ट्ज तक, ये हमारा इसकी रेंज बनेगी फ्रॉम मिनिमम टू मैक्सिमम। तो ये थे हमारे कुछ क्वेश्चंस Doppler's Effect से रिलेटेड, और ये एक मैं चाह रहा था कि हम स्टेशनरी वेव से रिलेटेड क्वेश्चन कर लें। बाकी स्टेशनरी वेव के क्वेश्चन हमने कल किए थे, उसमें बस ओवर नोट की प्रैक्टिस कर लीजिएगा कि ओवर नोट हमा-, हमारे पास और हार्मोनिक इनका क्या रिलेशन है। अगर वो प्रैक्टिस हो जाएगी तो स्टेशनरी वेव के क्वेश्चंस भी आपके लिए मुश्किल नहीं होंगे।